हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। आज के इस सेशन में SSC CGL 2021 Tier-2 के सभी क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे अर्थमेटिक्स, ठीक है। नंबर सिस्टम और सीरीज के क्वेश्चंस मैंने अलग से एक वीडियो में करा दिए थे, एडवांस मैथ्स के एक वीडियो में सेपरेटली करा चुका हूँ। आज अर्थमेटिक के सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो अर्थमेटिक स्टार्ट होगा परसेंटेज से स्टार्ट होगा, और चैनल से जुड़े रहें सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें सारी पीडीएफ्स के लिए, और RB एप्लीकेशन मैथ्स कोर्स के लिए और chapter-wise पीडीएफ्स के लिए, ठीक है। टोटल परसेंटेज में हमारे पास पांच क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। अर्थमेटिक के बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चंस इस बार, मतलब पेपर 2021 Tier-2 का आसान ही था मैथ्स का, ठीक है। आपको कहीं भी ऐसी फील नहीं आएगी कि बहुत मुश्किल कुछ पूछ लिया। देखो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन में क्या दे रखा है, तीन साल पहले जो रमन की सैलरी थी वो पैंतालीस हज़ार रुपये थी, ठीक है। इसकी सैलरी इंक्रीज करी दस परसेंट, ए परसेंट और twenty percent in the first second third years respectively. पहले साल उसकी सैलरी दस परसेंट बढ़ी, दूसरे साल ए परसेंट और तीसरे साल उसकी सैलरी ट्वेंटी परसेंट बढ़ी। जो राम की प्रेजेंट सैलरी है वो eighty three thousand one sixty rupees है, तो हमें बताना है ए का मान क्या होगा। तो सोल्व करते हैं। पहले फोर्टी फाइव थाउजेंड उसकी सैलरी थी, पहले साल कितनी बढ़ी दस परसेंट। दस परसेंट का मतलब दस भाग सौ है, तो मतलब एक भाग दस, मतलब पहले सैलरी दस थी तो अब एक बढ़ जाएगी, तो पहले सैलरी अगर दस थी तो अब कितनी हो जाएगी, ग्यारह हो जाएगी। उससे अगले साल उसकी सैलरी बढ़ी ए परसेंट, तो मतलब पहले सैलरी सौ थी तो अब कितनी हो जाएगी, हंड्रेड प्लस ए हो जाएगी। और उसके बाद जो उसकी सैलरी बढ़ी है वो बढ़ी है ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, वन बाई फाइव, तो पहले फाइव थी तो अब कितनी हो जाएगी उसकी सैलरी, अब सिक्स हो जाएगी। फाइनली उसकी सैलरी निकल के आई हमारे पास तीन साल के बाद eight three one six zero. हमें ए का मान निकालना है, सोल्व करेंगे। देखो एक तीन जीरो से मेरी तीन जीरो पूरी कैंसिल हो गई, पाँच से काटूंगा तो मेरे पास ये नौ आ जाएगा, ठीक है। नाइन से अगर मैं इसे काटता हूँ तो मेरे पास ये वाली वैल्यू, अच्छा इसे चाहें तो हम थोड़ा और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, चलो कोई नहीं काट ही दो। नाइन ट्वेंटी वन टू जा थर्टी सिक्स फोर जा, ठीक फोर्टी। फिर यहाँ पे छः से और ग्यारह से, ग्यारह से काट दूंगा तो आठ, आठ सौ चालीस, छः से काटूंगा मैं तो वन थर्टी, तो हंड्रेड प्लस ए वन थर्टी के बराबर है, ए का मान सॉरी वन फोर्टी आएगा, तो मेरे पास ए का मान कितना आ जाएगा, वन फोर्टी माइनस हंड्रेड फोर्टी। बिल्कुल बेसिक कैलकुलेशन करिए और हमारा आंसर निकल के आ गया। तो इसमें इसमें कोई ट्रिक लगाने की हमें जरूरत ही नहीं पड़ी। कहीं मुश्किल कैलकुलेशन होती, कुछ कंप्यूटेशन ऐसी होती जिसमें मुझे ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ता कि हाँ से इलेवन की जगह यहाँ पे मेरे पास होता से थर्टी सेवन, तो उस केस में मुझे पता है काटने में थोड़ी तकलीफ होती, तो फिर मैं डिजिट लास्ट डिजिट पे जाता या और कोई अप्रोचेस लगाता। यहाँ पे बेसिक से सब कुछ निकल रहा है, सिंपल कैलकुलेशन है, तो बेसिक से ही हमारा आंसर जल्दी आ जाएगा, रिस्पेक्टिव ऑफ कि हम कोई ज़्यादा दिमाग लगाएं।
अगला सवाल है मेरे पास यहाँ पे, Raju spends 10% and 20% of his income on transport and food respectively. मेरे पास एक राज पर्सन है राजू, क्या करता है, 10% तो वो अपना ट्रांसपोर्ट पे खर्च करता है और 20% अपनी इनकम का फूड पे खर्च करता है। राजू की इनकम कितनी मानते हैं हम हमेशा, 100% टोटल, ठीक है। He spends 30% of the remaining income on clothing. बची हुई इनकम का रिमेनिंग कितनी होगी, 10 और 20, 30% खर्च कर दी, रिमेनिंग बची 70%। 70% का 30% तो कहाँ खर्च करेगा, क्लोथिंग पे खर्च करेगा, सात तीन इक्कीस परसेंट, और रिमेनिंग कितनी रह जाएगी अब उसके पास, 70 माइनस इक्कीस, ये बचेगा मेरे पास 49%, ठीक है। तो ये हमारे पास 21% क्लोथिंग पे खर्च कर दी, बची हुई उसने क्या कर दी, ये सेव कर ली। कहता है उसकी जो सेविंग है वो 26,460 रुपीज़ है, तो हमें बताना है टोटल उसने कितना खर्चा करा फूड और क्लॉथिंग पे मिला के। अगर मैं आगे सोल्व करूं यहाँ पे, देखो उसकी सेविंग है 49%, अगर 49 रेशियो मान लूं मैं इसे, 49 रेशियो किसे रिप्रेजेंट करता है, टोटल सेविंग है 26460। हमसे पूछा है फूड और क्लॉथिंग पे मिला के कितना खर्च करा, 21 जमा 20 41। हमें यहाँ पे 41 का मान निकालना है कि क्या होगा। चार ऑप्शंस भी मुझे यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है। अगर मैं अप्रोक्सीमेशन से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करूं तो आप देखेंगे ये मेरे पास 8 इंटू फाइव अप्रोक्सीमेटली जा रहा है और ये मेरे पास 8 इंटू सिक्स अप्रोक्सीमेटली जा रहा है, उससे प्लस वन है, ठीक है। तो मैं ये कर सकता हूँ कि इस वाली वैल्यू का क्या कर दूं, अप्रोक्सीमेटली अगर मैं इसका फाइव बाई सिक्स कर दूं तो मेरे पास ये वाली वैल्यू आ जानी चाहिए लगभग, ठीक है। तो एक उससे थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं कि हमारा आंसर क्या आएगा। बाकी ये तब करते हैं हम जब वैल्यूज का गैप हो ज़्यादा ज़्यादा हो, या अप्रोक्सीमेशन क्यों ही यूज करना, आप बेसिक से भी इसे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, 22,000, 23,000, 24,000, फिर 26,000, ठीक है। Can be done by this way as well. बाकी अगर मैं बेसिक से सोल्व करूँ इसे तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, 49 रेशियो इसके बराबर है। अब देखो 49 और 41 आपस में क्या होंगे, को प्राइम है, तो मेरा जो भी आंसर होगा 41 का मल्टीपल होगा। तो चारों ऑप्शन में से वो ऑप्शन चूज किया जा सकता है जो 41 का मल्टीपल हो। अब मैं 41 से भी डायरेक्टली चेक नहीं करूंगा क्योंकि it is also time consuming task, और दो ऑप्शन 41 के मल्टीपल निकल गए तो सारी मेहनत क्या हो जाएगी, बेकार हो जाएगी। 41 का टेबल इतना ईजी तो है नहीं, तो बेसिक से करना मेरे हिसाब से ज़्यादा सही रहेगा। यूनिट डिजिट से ट्राई किया जा सकता है, तीन different kind of unit digit हैं। देखो 9 से अगर मैं काटूंगा, क्योंकि ये वाली पूरी वैल्यू इससे कटनी चाहिए तभी मेरा आंसर आएगा एग्जैक्ट वैल्यूज में। 9 को किससे मल्टीप्लाई करूं कि 6 आए, आप कहेंगे सर 4 से। तो यहाँ पे जब सोल्व होकर आएगा तो मेरे पास लास्ट में 40 बचेगा, और 40 को 41 से मल्टीप्लाई करूंगा तो यूनिट डिजिट फिर से मेरे पास यहाँ पे 1 इंटू फोर फोर आएगी, तो लास्ट में 0 आएगा एक, उसके बाद 4 आएगी, तो इन दोनों में से मेरा आंसर निकल के आएगा, ये चीज़ दिख रही है। बट उसके बाद फिर मुझे सेकंड लास्ट डिजिट पे भी जाना है। तो जो भी चीज़ें मैंने सोची वो एक हद तक सही हो सकती थी, मतलब अगर यूनिट डिजिट 8 या 2 आ जाती तो मेरा काम हो जाता, बट अभी भी मुझे कैलकुलेशन करनी ही पड़ेगी इस क्वेश्चन का आंसर निकालने के लिए। ठीक है, सोल्व करते हैं। 49 से मैं पूरा पूरा काटूंगा, देखो 49 से इसे काटूंगा 264 को, तो 5 टाइम्स जाएगा। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे मेरे पास यूनिट डिजिट 6 है तो मुझे पता है कटने के बाद लास्ट डिजिट 4 ही आनी है, तो यहाँ पे 540 ये बचेगा मेरे पास। 41 से मल्टीप्लाई करना है 41 रेशियो निकालने के लिए, तो 0 41 into four one sixty four sixteen carry, forty one into five two zero five और उसमें 16 जोड़ दूंगा तो 221। This is my answer. क्या क्वेश्चन सभी लोगों को समझ में आ गया? ठीक, तो यही है कैलकुलेशन। हमने यहाँ पे ऑल तो थोड़ी सी कम करी, यहाँ पे 49 9 मुझे पता था 4 टाइम्स आएगा तो यूनिट डिजिट 4 और 0 तो यहाँ पे आना ही था, बस मुझे ये देखना था 264 को 49 से काटूंगा तो 5 टाइम्स जाएगा, तो मैंने जल्दी से ऐसे कर लिया पूरी कैलकुलेशन करने की जगह। अदरवाइज मैं खाली 4 0 निकाल के यूनिट डिजिट से कर लेता, अगर लास्ट में एक ही ऑप्शन होता जिसमें 4 0 होता। ठीक, चलता हूँ आगे। क्वेश्चन में कहता है जो रोहित की इनकम है वो 32,000 है, ठीक है, उसके एक्सपेंसेस 30% हैं, तो हमें बताना है उसकी सेविंग क्या होगी। 30% खर्च करेगा तो सेव कितना करेगा, 70% सेव करेगा। और अगर मैं इसका 70% निकालूं तो आप कहेंगे सर इसमें 32 में 7 से मल्टीप्लाई कर दो, अभी जीरोज को भूल जाओ, 7 2 जो 14, 1 कैरी फॉरवर्ड होगा, 7 3 जो 21 और 22, ठीक है, 2 2 4 के बाद कुछ जीरो आ रही होंगी, ऑप्शन नंबर मेरा बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं समझाता हुआ चल रहा हूँ, वरना फटाफट से करवाना हो तो बड़े आराम से सारे के सारे क्वेश्चन आऊँ सीधा आंसर लिख के चला जाऊँ, हो जाएगा, लेकिन कोशिश रहती है कि जितना ज़्यादा आपको समझ आ जाए बेहतर है। अब देखो क्वेश्चन में कहता है जो राइस का प्राइस है वो अगर 25% घट जाता है तो एक पर्सन सेम एक्सपेंस में 30 किलो ज़्यादा राइस परचेज कर पाता है। ठीक है, अगर उसका जो टोटल एक्सपेंडिचर है वो चौवन सौ रुपये है तो हमें बताना है original price of rice per KG क्या रहेगा। ठीक है, अब आप कहेंगे सर बेसिक कंसेप्ट समझो, प्राइस इनटू क्वांटिटी क्या होता है मेरे पास, एक्सपेंडिचर। इसमें क्या कर रहा है, राइस का प्राइस बढ़ा तो वो ज्यादा क्वांटिटी खरीद पा रहा है, क्या एक्सपेंस में कोई भी बदलाव आ रहा है? नहीं आ रहा दोनों केसेस में, तो मेरा एक्सपेंस क्या है, कांस्टेंट है। तो मैं कह सकता हूं प्राइस क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्वांटिटी होगा। प्राइस बढ़ेगा तो क्वांटिटी कम खरीद पाओगे, प्राइस कम होगा तो क्वांटिटी ज्यादा खरीद पाओगे, if you want to expend same amount of money. ठीक, तो अगर price inversely proportional to quantity हो गया तो मैं यहाँ पे देखूंगा हमारे पास क्या हुआ, जो प्राइस है वो रिड्यूस हुआ 25% से। 25% मतलब 1/4। जो प्राइस था मेरा ओल्ड वर्सेस न्यू की बात करूं, अगर मेरे पास पहले जो प्राइस था वो 4 था तो अब कितना हो गया, 3 हो गया। ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्वांटिटी है तो क्वांटिटी क्या हो जाएगी, अगर पहले आप 3 खरीद पा रहे थे तो आप कितनी क्वांटिटी खरीद पाओगे, 4 क्वांटिटी खरीद पाओगे। इसका मतलब हम कितनी क्वांटिटी ज्यादा खरीद पा रहे हैं, 1। यहाँ पे कितनी ज्यादा क्वांटिटी खरीद पा रहे हैं हम, 30 किलो ज्यादा राइस खरीद पा रहे हैं, तो एक रेशियो मेरा 30 किलो को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, हमें बताना है कि ओरिजिनल प्राइस कितना था।
ओरिजिनली हम कितना रेशियो क्वांटिटी खरीद रहे हैं, तीन रेशियो, एक रेशियो तीन किलो के बराबर, तो तीन रेशियो मेरा नब्बे किलो के बराबर। टोटल खर्चा कितना कर रहे हैं पहले भी और अब भी, चौवन सौ रुपये। चौवन सौ रुपये कितने किलो का है, नब्बे किलो का, तो एक किलो का कितना होगा, चौवन सौ भाग नब्बे, ये होगा साठ रुपये। तो अभी का जो ओरिजिनल प्राइस है वो है हमारे पास साठ रुपीज। अगर हमसे पूछता, सॉरी ओरिजिनल प्राइस, अगर हमसे न्यू प्राइस पूछता तो क्या होता, उस केस में मैं टोटल क्वांटिटी जो नहीं होती वो फोर रेशियो मतलब थर्टी इंटू फोर, ये वन ट्वेंटी होती, और मैं फाइव फोर जीरो जीरो को वन ट्वेंटी से डिवाइड करके अपना आंसर निकाल लेता। ये हो गया इस क्वेश्चन को करने का बिल्कुल बेसिक सा तरीका। इसे थोड़ा सा और फास्ट कर सकते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस काफी ज्यादा ssc exams में पूछे जाते हैं, टीयर वन में भी काफी ज्यादा पूछे गए थे। तो मैं आपको एक डायरेक्ट अप्रोच बताता हूं कि आपको क्या करना है। अगर मुझसे ओरिजिनल प्राइस पूछे तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, बिल्कुल सेम टाइप के क्वेश्चन के लिए, ठीक है। हमने राइस की क्वांटिटी क्या करी, पच्चीस परसेंट से डिक्रीज करी, तो यहाँ पे मैं कुछ नहीं करूंगा, सिर्फ पच्चीस लिखूंगा। पच्चीस परसेंट से डिक्रीज करी तो पच्चीस आ गया जितनी मैंने डिक्रीज करी। नीचे पच्चीस परसेंट डिक्रीज करी तो बचा कितना होगा, पिछहत्तर परसेंट, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा पिछहत्तर, मतलब हंड्रेड माइनस ट्वेंटी फाइव एक तरीके से करके मैंने लिख दिया सेवेंटी फाइव। अब यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई करूंगा जो इसकी क्या है टोटल एक्सपेंस जो मेरा है कितना है फाइव फोर जीरो जीरो, और इसे मैं डिवाइड करूंगा किससे, जो मेरी क्वांटिटी में चेंज देखने को मिला है। क्वांटिटी में चेंज कितने का है, थर्टी का है। This is the direct approach to calculate the original price. अगर आप यहां से सोल्व करेंगे तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, मेरे पास ये वैल्यू आएगी वन बाई थ्री, ठीक है, ये नाइन्टी बनेगा, फाइव फोर जीरो जीरो को नाइन्टी से काटूंगा तो मेरा आंसर आ जाएगा सिक्सटी। क्लियर है या नहीं है सबको? अगर मुझसे ओरिजिनल की जगह नया प्राइस पूछ लेता तो एक तो मैं ये कर सकता हूं कि ओरिजिनल प्राइस निकाल लिया सिक्सटी, अब नया प्राइस क्या होगा मेरे पास, प्राइस कितना गिरा है ट्वेंटी फाइव परसेंट से, तो इसे ट्वेंटी फाइव परसेंट कम कर दूंगा, इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा फिफ्टीन, तो नया प्राइस होगा फोर्टी फाइव। या तो मैं ऐसे कर लूं, अदरवाइज न्यू प्राइस निकालने का भी डायरेक्ट तरीका है हमारे पास। डिक्रीमेंट कितने का हुआ था, पच्चीस परसेंट का, तो आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ पच्चीस परसेंटेज मतलब पच्चीस भाग हंड्रेड टोटल, ये मैं लिखूंगा इनटू में मेरे पास जो फाइनल जो एक्सपेंडिचर कितना मैं खर्च कर रहा हूं वो, और मेरे पास कितनी क्वांटिटी में चेंज आया वो, ये यूज करके मैं डायरेक्टली नया प्राइस भी निकाल सकता हूं। यहाँ पे मेरे पास सोल्व करके वैल्यू कितनी आएगी, आप देखेंगे यहाँ पे काटूंगा चार, एक सौ बीस, एक जीरो से एक जीरो कटेगी, five five forty divided by twelve करूंगा तो मेरे पास वैल्यू आ जाएगी फोर्टी फाइव। ठीक है, नया प्राइस निकालना हो तो डायरेक्टली हम इस तरीके से कर सकते हैं। जो छोटी सी ट्रिक है, चीज़ों को सिंप्लीफाई करके ही ये निकलती है, ये आप यूज कर सकते हैं इस तरह के सवाल में। CGL 2021 टीयर वन में भी इस टाइप के काफ़ी क्वेश्चंस आए थे, तो ट्रिक पता होगी तो थोड़ा सा टाइम पाँच से दस सेकंड आप एक्स्ट्रा बचा लोगे, राइट। और यही थोड़े थोड़े टुकड़े हमें बचा के चलने हैं, नहीं ट्रिक पे काम करना, बेसिक से ही करना है तो भी कोई दिक्कत नहीं है।
कहता है जो सैलरी है मोहित की वो 60% ज़्यादा है विजय की सैलरी से, तो विजय की सैलरी कितने प्रतिशत कम है मोहित की सैलरी से? 60% कितना होता है? तीन भाग पाँच होता है। तो मैं अगर बात करता हूँ, यहाँ पे मोहित है और यहाँ पे विजय है, मोहित की सैलरी 60% ज़्यादा, तो मतलब अगर विजय की सैलरी 5 है तो मोहित की सैलरी 3 रेशियो ज़्यादा, मोहित की सैलरी 8 हो जाएगी। हमें बताना है कि विजय की सैलरी कितनी कम है मोहित से, तो आप देखेंगे 3 रेशियो ही कम है, मोहित की सैलरी है 8, तो तीन बाग आठ इंटू मैं 100% करूंगा, तीन बाग आठ कितना होता है? 37.5%। This is my answer. Question हो गया खत्म, option number A is correct. Orally करने वाला सवाल। चलिए आगे, 5 क्वेश्चन परसेंटेज के थे, मैंने 5 के 5 आपको बिल्कुल आराम से समझा दिए। अब हम आगे बढ़ते हैं रेशियो एंड प्रोपोर्शन के क्वेश्चंस पे। 4 क्वेश्चन रेशियो एंड प्रोपोर्शन से पूछे गए थे। देखो क्वेश्चन में कहता है कि जो मंथली इनकम है ए और बी की वो फोर रेशियो फाइव है, जो ए और बी की मंथला, मंथली सेविंग्स है वो फोर्टीन रेशियो नाइनटीन है, ठीक है। जो ए और बी की मंथली सेविंग्स है वो दोनों की बराबर है बारह सौ रुपये के जितनी, तो हमें बताना है उनकी इनकम में कितना डिफरेंस है ए और बी की। अब बहुत सरल सवाल, अब कैसे करते हैं आपको पता है इनकम माइनस एक्सपेंडिचर ये मेरा किसके बराबर होता है, सेविंग के बराबर होता है। इनकम का रेशियो या इनकम माइनस सेविंग किसके बराबर होता है, एक्सपेंडिचर के बराबर होता है। मुझे दोनों का इनकम का रेशियो सेविंग का रेशियो दे रखा है, मैं एक्सपेंस का रेशियो एक्सपेंस की एग्जैक्ट वैल्यू दे रखी है, हम सोल्व कर सकते हैं। मैं इसे मान सकता था कि पहले को इसे फोर एक्स मान लूँ और इसे फाइव एक्स मान लूँ, तो फोर एक्स और इसकी फाइव एक्स, ये मेरी किसकी हो गई, ए और बी की इनकम हो गई। एक्सपेंस की बात करूँ ये फोर्टीन वाई होगा और ये मेरे पास यहाँ पे इसे नाइनटीन वाई मान लूँ, इनकम में से, सॉरी ये सेविंग है, इनकम में से सेविंग को घटाया तो मेरे पास एक्सपेंस आ जाएगा बारह सौ, बारह सौ। सोल्व करके मैं यहाँ पे x की वैल्यू निकाल लूंगा, फोर एक्स और फाइव एक्स का डिफरेंस डेट इज एक्स, वही मेरा इस सवाल का उत्तर होगा। ये होता है इसका बेसिक तरीका जो कि हम नहीं यूज करेंगे, हम दूसरा ही तरीका करते हैं। दूसरा तरीका क्या होगा हमारे पास कि हमें ये चीज पता है कि इनकम माइनस सेविंग किसके बराबर है, एक्सपेंस। दोनों का क्या है, एक्सपेंस बराबर है। अगर दोनों का एक्सपेंस बराबर है तो दोन-, दोनों की इनकम का डिफरेंस और सेविंग का डिफरेंस क्या होगा, बराबर होगा। एक छोटे से एग्जांपल से कंसेप्ट समझो। मेरे पास मान लो यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है। ए की इनकम कितनी है, पाँच सौ रुपये, और बी की इनकम कितनी है, से चार सौ रुपये, ठीक है। दोनों क्या करते हैं, दोनों सेम सेविंग करते हैं, ठीक है। मान लो ए ने भी कितने रुपए की सेविंग करी, पचास रुपए की सेविंग करी, और बी ने भी पचास रुपए की सेविंग करी। अगर दोनों की सेविंग इक्वल हो गई, अभी मुझे पता है इनकी इनकम का डिफरेंस कितना है, सौ रुपए का है। अगर दोनों का एक्सपेंस, अ, सेव, दोनों की सेविंग पचास पचास है तो दोनों का एक्सपेंस बताओ जल्दी से कितना होगा। आप कहेंगे सर पाँच सौ में से पचास घटाऊंगा चार सौ पचास, और यहाँ पे चार सौ में से पचास घटाऊंगा तो तीन सौ पचास। अगर इनकी जो इनकम का डिफरेंस सौ रुपये था, क्या इनके एक्सपेंस का डिफरेंस भी सौ रुपये आ गया अगर सेविंग इक्वल है?
और ऐसे ही अगर एक्सपेंस इक्वल होता तो जो इनकम का डिफरेंस है वही हमारा क्या कहते हैं, अगर एक्सपेंस इक्वल होता जो हमारा इनकम का डिफरेंस होता वही हमारा सेविंग का भी डिफरेंस होता। ये छोटा सा कंसेप्ट अगर समझ आ गया है तो मैं फटाफट से इसे रेशियो मेथड से करा देता हूँ। मेरे पास यहाँ पे ए और बी दे रखे हैं, इनकी इनकम का रेशियो हमें दे रखा है फोर रेशियो फाइव और इनके एक्सपेंस का रेशियो, इनकी सेविंग का रेशियो दे रखा है हमें फोर्टीन रेशियो नाइनटीन। हमें एक्सपेंस बारह सौ दोनों का बराबर दे रखा है, तो बताना है इनकम का डिफरेंस कितना है। आप फटाफट से करेंगे। इनका क्या है, जो रेशियो है वो मेंटेन करने के लिए मुझे इनकम और सेविंग का जो डिफरेंस है वो इक्वल करना पड़ेगा। यहाँ पे डिफरेंस कितने का है, पाँच का है, यहाँ पे एक का है, ठीक है। तो मैं इसमें एक काम करता हूँ, डिफरेंस इक्वल करने के लिए पाँच से गुणा कर देता हूँ। ये मेरे पास बीस आएगा, ये मेरे पास पच्चीस आएगा और ये मेरे पास चौदह आएगा और ये मेरे पास नाइनटीन आएगा। आप देखेंगे डिफरेंस इक्वल हो गया। ये इनकम है, ये एक्सपेंस है, सॉरी ये सेविंग है। एक्सपेंस कितना हो गया, छः रेशियो। यहाँ पे भी एक्सपेंस कितना हो गया, छः रेशियो। छः रेशियो किसके बराबर था, बारह सौ रुपये के बराबर था। एक रेशियो किसके बराबर हो गया, दो सौ रुपये के बराबर हो गया। इनकम में डिफरेंस कितने का है, पाँच रेशियो का है। पाँच रेशियो किसके बराबर, पाँच इंटू में दो सौ, ये हो गया हज़ार के बराबर। क्या ये मेरा इस सवाल का उत्तर आ गया? क्लियर है सभी लोगों को? अगले सवाल पे चलता हूं मैं। क्वेश्चन में कहता है जो बी, सी, डी और ई की सैलरी है वो two ratio three ratio four ratio five है। इनकी सैलरी, जैसे कि ए की सैलरी अगर बीस परसेंट बढ़ जाए, बी की सैलरी तीस परसेंट, सी की सैलरी चालीस परसेंट और डी की सैलरी पचास परसेंट बढ़ जाए, तो हमारे पास जो इंक्रीज सैलरी होगी डी की वो फाइव सिक्सटी रुपीज़ होगी। तो हमें बताना है ओरिजिनल सैलरी कितनी होगी B, C, D and E. अब देखो ध्यान से, मुझे यहाँ पे ये कुछ फालतू का डेटा दे रखा है, बी की कितनी बढ़ी, सी की कितनी बढ़ी, डी की कितनी बढ़ी। क्या मुझे इस क्वेश्चन में इसकी जरूरत होगी सोल्व करते टाइम? नहीं होगी। क्यों? क्योंकि मुझे डी की इंक्रीज सैलरी दे रखी है, इन सबकी ओरिजिनल पूछी है। डी की सैलरी कितनी बढ़ी, पचास परसेंट। पहले डी की सैलरी कितनी थी, पाँच, पाँच का पचास परसेंट कितना होगा, ढाई। तो डी की सैलरी कितनी हो गई, seven point five ratio. Seven point five ratio किसके बराबर, फाइव सिक्सटी के बराबर। हमें किसका मान बताना है, ओरिजिनल सैलरी इन सबकी कितनी थी, तीन और दो पाँच, पाँच दस और चौदह। हमें फोर्टीन रेशियो का मान बताना है कि क्या होगा। खत्म क्वेश्चन, ठीक है। अगर मैं इसे सोल्व करता हूं तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, अगर मैं ऑप्शन से जाऊं तो पाँच दस, what is the sum of the original salaries of B, C, D and E? There is some typing mistake in this question, I think. Uh, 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 हाँ, there is some typing mistake, otherwise ये नहीं आएगा। एक बार मैं क्वेश्चन को वेरीफाई करता हूँ।
एक्चुअली क्वेश्चन तो ठीक है, एरर मेरे एंड पे हुआ है। B C D and E है, मैं ई पे काम कर रहा हूँ जबकि मुझे किस पे काम करना था, मुझे काम करना था डी पे। तो फोर है, फोर का फिफ्टी परसेंटेज टू, तो मेरे पास जो डी की फाइनल सैलरी होगी वो सिक्स रेशियो होगी। सिक्स रेशियो अगर फाइव सिक्सटी के बराबर है तो फोर्टीन रेशियो मेरा किसके बराबर होगा, सोल्व कर सकते हैं। सिक्स से काटूंगा मैं, फोर फाइव नाइन और फोर्टीन, तो ये मेरे पास सिक्स नाइन जा twenty, still there is an error. ये देखना पड़ेगा एक बार कि क्या इशू आ रहा है इस क्वेश्चन में। हम्म, फिर यही मिस्टेक है, यहाँ पे भी मैंने क्या करा, दोनों जगह गड़बड़ कर दी। ठीक है, अब ध्यान से सुनो। ठीक है, डी की सैलरी कितनी है, फोर रेशियो है, इंक्रीज कितनी हुई है डी की, फोर्टी परसेंट हुई है। मैं बार बार ई ले रहा था। ठीक है, तो ये मेरे पास फोर रेशियो है, इसका फोर्टी परसेंट कितना होगा मेरे पास वन पॉइंट सिक्स, तो ये five point six, five point six ratio मेरी डी की इंक्रीज सैलरी होगी जो कि फाइव सिक्सटी के बराबर है, और मुझे बताना है फोर्टीन रेशियो इनकी ओरिजिनल सैलरीज का सम। तो यहाँ पे इसका हंड्रेड टाइम्स है तो ये फोर्टीन हंड्रेड। क्लियर है सबको? चलें आगे। देखो क्वेश्चन में कहता है a sum of rupees one two five zero, बारह सौ पचास रुपये डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं किसमें, A B C and D के अंदर। कुछ इस तरीके से कि जो बी और डी का शेयर और जो ए और सी के शेयर है वो उनका रेशियो क्या है, फोर्टीन बाई इलेवन है, या फिर मैं कह सकता हूँ बी और डी का जो शेयर है वो फोर्टीन बाई इलेवन टाइम्स है ए और सी के शेयर के। ठीक है, जो डी का शेयर है वो ए के शेयर का आधा है, तो डी बाई ए अगर करूँगा मैं तो ये वन बाई टू आएगा। आगे कहता है जो सी का शेयर है वो वन पॉइंट टू टाइम्स है शेयर ऑफ ए के, तो सी बाई ए की बात करूंगा तो ये वन पॉइंट टू आएगा, जिसे मैं सिक्स बाई फाइव भी लिख सकता हूँ। हमें बताना है कौन कौन सी वैल्यूज पॉसिबल है, चार ऑप्शन दे रखे हैं। अब देखो हमें इस क्वेश्चन को करने के लिए या तो मैं पहले रेशियो मेंटेन करूं, ए बी सी डी का रेशियो निकालूं, फिर से इंडिविजुअल वैल्यू निकालूं ए बी सी डी की, उससे अपने इस क्वेश्चन का आंसर निकालूं। एक तरीका तो ये हो सकता है। दूसरा तरीका मैं डायरेक्टली ऑप्शन से जा सकता हूँ। ठीक है, ऑप्शन से किस तरीके से आ सकते हैं, पहला तो ये चीज़ है कि सबका सम मेरे पास बारह सौ पचास होना चाहिए। आप वेरीफाई करेंगे बारह सौ पचास सबका सम है या नहीं। मोस्ट प्रोबेबली इसमें जो भी एग्जामिनर ने क्वेश्चन बनाया होगा ज़्यादातर का सम बारह सौ पचास बना सकता है। ये बहुत सिंपल सी चीज़ है, दे देते हैं। मैं कुछ और तरीके से चलता हूँ, या तो मैं डी और ए का चलो ये पकड़ लेता हूँ, ये आसान सा लग रहा है कि डी रेशियो ए वन बाई टू होना चाहिए। ठीक है, ये मेरे पास डी है और ये मेरे पास ए है, वन बाई टू है क्या? नहीं है। ठीक है, ये डी है, ये ए है, वन बाई टू है, ये ये वन बाई टू नहीं है, ये ये वन बाई टू है। तो ऑप्शन नंबर बी और डी में से मेरा करेक्ट होगा। फिर मैं अगर सी और ए को पकड़ लूँ, सिक्स रेशियो फाइव, सी और ए ही है, ठीक है, तो ये मेरे पास सी और ए, ये सिक्स रेशियो फाइव जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है। क्या ये सिक्स रेशियो फाइव जा रहा है? बिल्कुल जा रहा है। तो ये वाला ऑप्शन भी मेरा करेक्ट जा रहा है, ठीक है। दोनों ऑप्शन बी और डी में फंसे हुए हैं। B plus D fourteen ratio, A plus C eleven ratio. अब ए प्लस सी मेरा इलेवन का मल्टीपल होना चाहिए, जल्दी से मैं ए प्लस सी करके देखता हूँ। अभी तो ए प्लस सी दोनों में सेम आ रहा था, इलेवन का मल्टीपल है। B plus D fourteen ratio, B plus D कर दो, पाँच सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस छः सौ पचास, और यहाँ पे मेरे पास पाँच सौ पचास। अगर मैं रेशियो निकाल रहा हूँ तो ये थर्टीन रेशियो इलेवन आ रहा है, ये तो नहीं होगा, तो ये ही आंसर होगा मेरा। या फिर यहाँ पे सम करके देखता तो मे भी कुछ हो सकता था। यहाँ पे करता हूँ तो सात सौ और यहाँ पे पाँच सौ पचास, ये मेरा फोर्टीन रेशियो थर्टीन बन रहा है। तो ऑप्शन से कर लिया और हमारा आंसर भी आ गया, ठीक है। चलें क्या आगे, बेसिक से थोड़ा लंबा हो जाता है ये। अब ये वाला सवाल है एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन, पहले भी कितनी बार आ चुका है, ठीक है, प्रोपोर्शनैलिटी पे बेस्ड। कहता है जो डायमंड की कॉस्ट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर ऑफ इट्स वेट, ठीक है, वेट के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, ठीक। कहता है कि हमारे पास जो 14 ग्राम का एक डायमंड है उसकी कीमत है पच्चीस सौ साठ रुपये। ये जो 14 ग्राम का डायमंड था ये दो पीसेस में टूट गया और उसका रेशियो दे रखा है मुझे वेट का फाइव रेशियो नाइन। तो हमें बताना है कि टूटने की वजह से कितना लॉस हुआ है, ठीक। जो मेरे पास प्राइस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर ऑफ इट्स वेट, ठीक है। चौदह रेशियो मेरे पास क्या है, वेट है, ठीक है। तो अगर वेट मेरा चौदह है तो प्राइस कितना होगा, चौदह स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा, राइट। अगर मैं बात करता हूं जब ये दो रेशियो में टूट गया पांच रेशियो नौ में, ठीक है, पांच रेशियो नौ मेरे पास पांच जमा नौ चौदह रेशियो ही है, तो मतलब पांच रेशियो पांच ग्राम को रिप्रेजेंट कर रहा है, नौ रेशियो नौ ग्राम को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। ये वेट है, प्राइस कितना होगा इसके स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, पांच का स्क्वायर पच्चीस और ये नौ है, इसका स्क्वायर करूंगा इक्यासी, और इन दोनों का अगर सम करूंगा तो टोटल डायमंड का जो वेट आना चाहिए इसके प्रोपोर्शनल होगा 81 प्लस 25 that is 106, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास 14 का स्क्वायर है 196, 196 रेशियो रिप्रेजेंट करता है किसे, 2560 रुपीज को, और यहाँ पे हमारे पास जो नया प्राइस आया वो 106 का आया, तो लॉस कितने का हो गया, आप कहेंगे सर 90 का लॉस हो गया। 196 रेशियो इसके बराबर है तो 90 रेशियो का मान बताना है, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू में नहीं पूछा मुझसे, परसेंटेज में पूछा है, तो परसेंटेज की अगर मैं बात करूं तो मुझे क्या एग्जैक्ट वैल्यू की जरूरत है, नहीं है। आप देखेंगे पहले प्राइस था 196 रेशियो, अब है 90 रेशियो, तो कितने परसेंट का लॉस हुआ, 196 में से 90 को घटाऊंगा तो 106।
सॉरी 90 का लॉस हुआ ना, तो 90 डिवाइडेड बाय 196 इंटू में 100। अब इसे मैनुअली सोल्व करना चाहो मैनुअली कर लो, वरना आप ऑप्शन की मदद लेके करना चाहो तो ऑप्शन की मदद से। जैसे कि मैं देख सकता हूँ ये 53 और 55 तो हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? ये 196 है, इसका आधा कितना होगा, 98 होगा। ठीक है, अगर ये 98 से कम जा रहा है तो जो मेरे पास लॉस है वो 50% से क्या है, कम है। ठीक है, तो ये 50 से ऊपर वाले कट गए, ये 49.7 है, ये अप्रोक्सीमेटली 50 के आसपास है, तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि गैप 98 और 90 में कितने का है, 8 का है। 8 निकालूंगा 196 का तो ये कुछ 4-5% आएगा। तो मेरे पास जो वैल्यू आंसर हो सकती है वो ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट हो सकता है। ठीक है, मैनुअली करना चाहो कैलकुलेशन कर सकते हो, बाकी ये सीधा सीधा दिख रहा है कि 90 कितने प्रतिशत होगा 196 का, तो it will be less than 50% और 50% से कम भी थोड़ा ज़्यादा होगा, तो ऑप्शन नंबर डी ही सही बन सकता है। अगला सवाल मेरे पास मिक्सचर के दो, एक्चुअली दो क्वेश्चंस हैं, तो दोनों जल्दी से करेंगे। क्वेश्चन में कहता है मेरे पास एक मिक्सचर है एसिड और वाटर का, जिसमें 20% क्या है, एसिड है। ठीक है, जब मैंने इसके अंदर 10 लीटर पानी को ऐड कर दिया तो जो परसेंटेज ऑफ एसिड है वो मेरे पास रह गया 15%। तो हमें बताना है ओरिजिनल क्वांटिटी कितनी थी मिक्सचर की। अगेन दो तरीके हैं, एक है बेसिक तरीका और एक है रेशियो मेथड। ठीक है, पहले मैं बेसिक से करके समझाता हूं आपको कि कैसे करेंगे। अगर मैं बात करूं टोटल क्वांटिटी मिक्सचर की, मैं मान लेता हूं एक्स। एसिड कितना है इसके अंदर 20%, तो मैं कह सकता हूं एसिड टोटल कितना हो जाएगा 20% ऑफ एक्स। अभी मैंने क्या करा, इसमें 10 लीटर पानी जोड़ दिया, तो अब मिक्सचर कितना हो गया मेरे पास, क्या ये एक्स प्लस टेन हो गया। अब इसमें एसिड की परसेंटेज कितनी है, एसिड में तो कोई बदलाव नहीं है, तो जितनी क्वांटिटी एसिड की पहले थी अभी भी उतनी ही रहेगी। तो x प्लस टेन मेरे पास क्या हुआ, मिक्सचर है। अब एसिड कितना परसेंट हो गया, 15%। तो टोटल क्वांटिटी एसिड की नए मिक्सचर में भी इतनी ही है, पुराने मिक्सचर में भी, क्योंकि एसिड कांस्टेंट था, मैंने वही चीज कांस्टेंट कर दी। सोल्व करके मैं एक्स की वैल्यू बता दूंगा जो कि मेरा टोटल क्वांटिटी होगी सॉल्यूशन की। आप देखेंगे 5% से काटूंगा तो 3 और ये वाली वैल्यू मेरे पास 4 आएगी, और यहाँ पे 4x में से 3x को घटाऊंगा तो x बचेगा, और यहाँ पे 10 इंटू थ्री थर्टी आ जाएगा। ये मेरा क्वेश्चन हो गया खत्म बिल्कुल बेसिक से। कुछ लोगों ने रेशियो मेथड भी लगाया होगा, उससे भी कर सकते हैं, थोड़ा सा लंबा लगेगा रेशियो मेथड से। मैं एक बार करके तो बता देता हूँ। मेरे पास एसिड है और मेरे पास क्या है, सॉल्यूशन है। ठीक है, अब हमारे पास क्या हुआ, पहले एसिड कितना था मेरे पास 20%, तो एक भाग पाँच, अगर टोटल सॉल्यूशन 5 है तो एसिड कितना हो गया, 1 हो गया। ठीक, अब इसके अंदर हमने क्या मिलाया, कुछ वाटर ऐड करा जिससे एसिड की कंसंट्रेशन हो गई 15%। अगर एसिड 15% है, 15% क्या होता है, थ्री रेशियो ट्वेंटी।
ठीक, तो अब एसिड इतना हो गया। आप ये बताओ मुझे कि एसिड में कोई बदलाव आया क्या? नहीं, 10 लीटर पानी ऐड करने के बाद। तो एसिड पहले एक रेशियो था, अब एसिड हो गया तीन रेशियो। रेशियो को मेंटेन करने के लिए मुझे एसिड तो कांस्टेंट ही रखना है, तो इसमें तीन से गुना करना पड़ेगा, और इसमें तीन से गुना करूंगा तो ये थ्री रेशियो फिफ्टीन है और यहाँ पे मेरे पास थ्री रेशियो ट्वेंटी है। सॉल्यूशन मेरा कितना बढ़ा? सॉल्यूशन मेरा पाँच रेशियो से बढ़ा। पाँच रेशियो किसके बराबर दे रखा है? पाँच रेशियो मुझे बराबर दे रखा है दस लीटर के बराबर, तो एक रेशियो मेरा किसके बराबर हो गया? दो लीटर के। ठीक है, मुझे बताना है इनिशियल क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूशन कितना था। इनिशियल क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूशन था मेरा फिफ्टीन रेशियो, तो फिफ्टीन इंटू में टू कर दूंगा तो मेरे पास आंसर आ जाएगा thirty litre. This is the ratio method that you may have used. ठीक है, तो ये दोनों रेशियो मेथड से भी आसान ही है, इससे भी है। ठीक है, लेकिन ध्यान रखना रेशियो मेथड यूज करो तो एसिड रेशियो वाटर मत निकालना, वो थोड़ा सा मुश्किल होगा, उससे बेटर है एसिड रेशियो टोटल। ठीक है, उसमें एक स्टेप ज़्यादा लगेगा एसिड रेशियो वाटर से करोगे तो। एक ये वाला सवाल है, बहुत सही सवाल है। ठीक है, इस तरह की प्रैक्टिस हमने करी है, मिक्सचर में पढ़े हैं, बस अप्रोच आपकी बेटर होनी चाहिए क्वेश्चन को सोल्व करने की। देखो क्वेश्चन में क्या आता है, एक मेरे पास 100 लीटर मिक्सचर है जिसके अंदर एस वाटर, मिल्क और वाटर का रेशियो दे रखा है दो रेशियो तीन। इसमें से 10 लीटर को मिक्सचर को निकाला मैंने और इसे रिप्लेस कर दिया किससे? दूध से। इस प्रोसेस को मैंने दो बार और रिपीट करा, तो हमें बताना है percentage of milk in the final mixture. जो फाइनल मिक्सचर होगा उसके अंदर मिल्क की परसेंटेज क्या होगी। अब इसे कैसे करेंगे? आपसे क्या फाइनल क्वांटिटी पूछी है? नहीं पूछी। हमसे क्या पूछी है? परसेंटेज पूछी है, तो हम परसेंटेज में ही काम करते हैं। ठीक है, टोटल 100 लीटर अगर मेरा सॉल्यूशन है, आप देखेंगे यहाँ पे मिल्क और वाटर कितना है, दो और तीन पांच रेशियो, पांच रेशियो हंड्रेड टोटल सॉल्यूशन। चलो कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास 100 लीटर सॉल्यूशन है। आप अगर सॉल्यूशन में भी कन्वर्ट कर दो, क्योंकि 100 लीटर 100% को ही रिप्रेजेंट कर देगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो पांच रेशियो 100 लीटर के बराबर, एक रेशियो 20 लीटर के बराबर, तो मिल्क कितना हो जाएगा मेरे पास, 20 से गुना करूंगा तो 40। और यहाँ पे अगर वाटर की बात करूं तो वाटर मेरे पास इनिशियली सॉल्यूशन में कितना है, 60 लीटर, या फिर आप कह सकते हैं वाटर इनिशियल सॉल्यूशन में मेरे पास कितना है, 60% है, मिल्क है 40%। हम क्या कर रहे हैं, 10 लीटर मिक्सचर को क्या कर रहे हैं, निकाल रहे हैं और उसे रिप्लेस कर रहे हैं किससे, मिल्क से। जब मैं मिक्सचर निकालूंगा तो उसमें से क्या क्या चीजें निकलेंगी, आप कहेंगे सर मिल्क भी निकलेगा और वाटर भी निकलेगा, लेकिन हम वापस डाल क्या रहे हैं, हम वापस डाल रहे हैं मिल्क, उतने ही क्वांटिटी। तो मिल्क जितना निकलेगा मेरा उससे ज्यादा तो मैं वापस डाल ही रहा हूं। रिडक्शन किसमें होगी, रिडक्शन होगी सिर्फ वाटर के अंदर। वाटर की जो कंसंट्रेशन है, जो परसेंटेज क्वांटिटी है, वो धीरे धीरे रिड्यूस होती रहेगी जब, जब मैं ये ऐसा प्रोसेस को करूंगा। क्या ये चीज समझ आ गई? इस तरह के सवाल में हम जो वैल्यू रिड्यूस होती है उसे पकड़ते हुए चलते हैं, उसकी फाइनल चीजें हम निकाल सकते हैं। आप कहेंगे सर कितना मैं सॉल्यूशन को रिप्लेस कर रहा हूं, मैं 10 लीटर सॉल्यूशन को रिप्लेस कर रहा हूं, टोटल था 100, कितना हो गया? क्या ये 10 डिवाइडेड बाय 100 करूंगा तो मैं कह सकता हूं 1/10।
मैं वन टेंथ सॉल्यूशन को रिप्लेस कर रहा हूं, तो वाटर मेरा हर बार क्या होगा, वन टेंथ अपने आप का कम होता चला जाएगा। ठीक है, इनिशियली मेरे पास वाटर की परसेंटेज की अगर मैं बात करूं, मिल्क 40% है, वाटर 60% है, क्योंकि टोटल सॉल्यूशन 100% माना है मैंने, तो मेरे पास वाटर इनिशियली था 60%। जब मैंने एक बार प्रोसेस मैं करूंगा कि मैंने इसमें सॉल्यूशन निकाला और उसकी जगह क्या डाल दिया, मिल्क डाल दिया, तो वाटर कितना होगा? आप कहेंगे सर वन टेंथ मेरा वाटर निकलेगा, वन टेंथ मेरा मिल्क निकलेगा, तो वाटर अपने आप का क्या रह जाएगा, नाइन टेंथ रह जाएगा। तो पहले सिक्सटी परसेंट था, जैसे ही मैंने क्या करा, सॉल्यूशन निकाला तो वाटर मेरा रह गया नाइन टेंथ, और उसके अंदर मिल्क डाल दिया तो वाटर तो मेरा अभी भी इतना ही रहेगा, वाटर में कोई बदलाव नहीं आएगा। अब मेरा वाटर इतने परसेंट रह गया टोटल सॉल्यूशन के, जब मैंने एक बार रिप्लेसमेंट करी। अब इसी प्रोसेस को दो बार और रिपीट करना है। अभी मेरा वाटर की परसेंटेज इतनी है, फिर मैं वन टेंथ सॉल्यूशन निकालूंगा तो इसका वन टेंथ वाटर निकल जाएगा, वाटर रह जाएगा इसका भी नाइन टेंथ। ठीक है, अब ये मेरे पास दो बार रिप्लेसमेंट के बाद वाटर की कंसंट्रेशन इतनी बचेगी, फिर एक बार और रिप्लेसमेंट करनी है, क्योंकि प्रोसेस मैंने पहले एक बार 10 लीटर निकाला, उसे रिप्लेस करा मिल्क से, फिर से दो बार और रिपीट करा, तो पहले नॉर्मल प्रोसेस, फिर एक बार रिपीट, फिर दूसरी बार रिपीट, तो मेरे पास जो वाटर की कंसंट्रेशन निकल के आएगी वो ये निकल के आएगी फाइनल सोल्यूशन। मुझसे पूछा है मिल्क की concentration, total concentration total solution मेरा 100% है, अगर मैं वाटर घटा दूंगा टोटल में से तो मेरे पास मिल्क का मान निकल के आ जाएगा। आप इसे फटाफट से सोल्व कर लेंगे। मैंने कहा एक जीरो से एक जीरो कटेगा, अब ये दस इंटू दस है, ये आगे तो कटेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे दो और पाँच का मल्टीपल चाहिए मुझे दस काटने के लिए, तो मैं दस और दस को छोड़ देता हूँ। यहाँ पे आप सोल्व करेंगे, यहाँ पे छः है, नौ, नौ तीन बार है, नौ का क्यूब सेवन ट्वेंटी नाइन आपको पता है होता है, नहीं भी करोगे तो भी जल्दी हो जाता, अभी मैं बताता हूँ। ये ये मेरे पास किसकी कंसंट्रेशन है, ये वाटर की कंसंट्रेशन है। क्या मैं यूनिट डिजिट से कर सकता हूँ इस सवाल को? आप देखो चार ऑप्शन की यूनिट डिजिट क्या है, डिफरेंट है। मैं नौ को छह से मल्टीप्लाई करूंगा तो चार आएगा, और इसके बाद कुछ और वैल्यू आएगी, फिर मेरे पास डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो मतलब यहाँ पे पॉइंट लगेगा, यहाँ पे कुछ वैल्यू आएगी। ये मेरे पास क्या आएगा, ये कंसंट्रेशन निकल के आएगी किसकी, वाटर की। हमें किसकी बतानी है, मिल्क की। अगर मैं हंड्रेड परसेंट में से ये चीज माइनस करूंगा, मैं हंड्रेड परसेंट में से जो मैंने कहा अभी ये वाली वैल्यू माइनस करूंगा तो यहाँ पे फोर है, हंड्रेड पॉइंट जीरो जीरो है, जीरो में से फोर घटाऊंगा तो क्या सिक्स आएगा, यहाँ पे कोई वैल्यू आएगी और यहाँ पे कुछ आएगा। तो मेरे पास जो मिल्क की कंसंट्रेशन होगी सॉल्यूशन के अंदर वो लास्ट में पॉइंट के बाद एक वैल्यू और फिर सिक्स होगा। तो ऑप्शन नंबर मेरा ए ही करेक्ट हो सकता है। समझ आया सभी लोगों को या नहीं समझ आया? तरीके क्लियर होने चाहिए, समझाने में टाइम लगता है चीज़ों को। इस सवाल को अगर मुझे एग्जाम में करना होता तो हार्डली पंद्रह से बीस सेकंड लगती, इससे ज़्यादा इस सवालों में काम नहीं था टाइम लगाने का।
जितनी ज़्यादा आप रिवीजन करोगे, जितनी ज़्यादा जो चीज़ें बेसिक से आपने पढ़ रखी है उसकी प्रैक्टिस करोगे, तब ये यूज कर पाओगे एग्जाम में, वरना फंस जाओगे ऐसे सवाल में ही। सोचोगे बेसिक से लगने लग जाओगे कि पहले चलो भैया हाँ मेरे पास मिल्क कितना है, ट्वेंटी है, वाटर कितना, मिल्क फोर्टी है, वाटर सिक्सटी है, दस परसेंट निकाल लेता हूँ इसका तो ये छत्तीस बचेगा, फिर मेरे पास ये कितना बचेगा दस परसेंट निकालने के बाद ये फिफ्टी फोर बचेगा, फिर हमारे पास दस लीटर क्या डालना है, मिल्क डालना है तो ये फोर्टी सिक्स होगा, फिर मेरे पास ये फिफ्टी फोर होगा। एक बार प्रोसेस हो गया, फिर दोबारा इसका टेन टेन परसेंट निकालोगे, फिर करोगे, फिर तीसरी बार करोगे, ऐसे भैया एग्जाम में क्वेश्चन सोल्व नहीं होंगे ये, ठीक है। You should have better approaches to solve this kind of question. आगे बढ़ता हूं मैं इस सवाल में। अब हमारे पास दो क्वेश्चन है पार्टनरशिप के, ठीक ठाक सवाल पार्टनरशिप से पूछे गए। मैंने एक पार्टनरशिप का मेंस से पहले आपको एक सेशन भी कराया था जिसमें आठ दस मैंने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करवाए थे, वो वीडियो नहीं देखी है तो देख लेना। देखो क्वेश्चन में क्या आता है, एबीसी एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं with the initial investment of twenty thousand, twenty five thousand and ten thousand respectively, ठीक है। पाँच महीने के बाद बिजनेस स्टार्ट होने के ए चार हज़ार रुपये और ज़्यादा बिजनेस में डाल देता है। बिजनेस स्टार्ट होने के छः महीने बाद सी क्या करता है, आठ हज़ार रुपये और बिजनेस में डाल देता है, और चार महीने बिजनेस स्टार्ट होने के बाद बी अपने आठ हज़ार रुपये बिजनेस से निकाल लेता है। साल के अंत में उन्हें जो प्रॉफिट होता है वो एक्स रुपीज का होता है, तो हमें बताना है वो किस रेशियो में अपना प्रॉफिट शेयर करेंगे, ठीक है, रेशियो बताना है। फटाफट से बड़े आराम से कर लेंगे। देखो यहाँ पे जितना भी अमाउंट है मेरा थाउजेंड थाउजेंड में है, और आपको पता है जब भी मैं प्रॉफिट का रेशियो निकालूंगा, प्रॉफिट का रेशियो किसके बराबर होता है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम के, ठीक है। तो अगर मुझे प्रॉफिट का रेशियो बताना है तो इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम का मल्टीप्लीकेशन का रेशियो निकालना होगा। अब यहाँ पे मेरे पास जो भी इन्वेस्टमेंट है वो थाउजेंड्स में है, तो थाउजेंड वाले पार्ट को मैं हटा देता हूँ, मैं फिलहाल इसे तीन तीन जीरो सब जगह काट देता हूँ। क्लियर है, जिससे कि चीज़ें मेरे लिए आसान बनी रहें, क्योंकि सारी चीज़ें ही थाउजेंड्स के अंदर हैं। डन। तो अगर मैं सोल्व करता हूँ, मैंने कहा ए ने बिजनेस में पहले लगाए बीस रुपये, बी ने बिजनेस के अंदर लगाए अपने पच्चीस रुपये और सी ने बिजनेस के अंदर लगाए अपने दस रुपये, ठीक है। पाँच महीने के बाद ए ने बिजनेस में चार रुपए और डाले, पाँच महीने के बाद तो पाँच महीने तो बिजनेस में पड़ा रहा, तो पाँच महीने में उसके प्रॉफिट का रेशियो बीस इंटू पाँच हो गया, ठीक है। साल के अंत में हमें रेशियो निकालना है, तो बचे कितने महीने मेरे पास, सात महीने, बारह में से पाँच घटाऊंगा सात। अब इसने क्या करा, चार रुपए और डाल दिए, पहले बीस रुपए इन्वेस्ट करे थे, चार और डालेगा तो चौबीस हो गए, चौबीस इंटू में कितने महीने के लिए, सात महीने। ये ए के प्रॉफिट का रेशियो हो गया। बी की बात करते हैं, बी ने क्या करा, चार महीने के बाद बी ने आठ हजार रुपये निकाल लिए, तो चार महीने तक तो पच्चीस रुपये पड़े होंगे। और उसके बाद थोड़ी सी जगह बना लेता हूं मैं, ए का था बीस इंटू में पाँच प्लस चौबीस इंटू में सात। अगर मैं बी की बात करूं, इसने पच्चीस रुपये लगाए, चार महीने के लिए रखे, फिर इसने क्या करा, आठ हज़ार रुपये अपनी इन्वेस्टमेंट से निकाल लिए, तो पच्चीस में से आठ घटाऊंगा, सत्तर रुपये बिजनेस में रहेंगे। कितने महीने के लिए? बारह में से चार घटाया, आठ महीने के लिए। अगर सी की बात करें, सी ने कितने लगाए थे बिजनेस में? दस हज़ार रुपये लगाए थे। इसने क्या करा, छः महीने के बाद आठ हज़ार रुपये और बिजनेस में डाल दिए, तो छः महीने के लिए दस हज़ार रहे, आठ और डालेगा तो दस और आठ अट्ठारह, अब बचे हुए छः महीने के, ठीक है। तो ये इनकी क्या हो गया, प्रॉफिट का रेशियो हो जाएगा। सोल्व करके अपना आंसर निकाल लेंगे। क्या आपको कुछ कॉमन दिख रहा है सब में? चार मुझे कॉमन दिख रहा है सभी वैल्यूज में, तो चार से मैं काट सकता हूँ, ठीक है। चार से इसे काटूंगा, छः आएगा, ये पाँच आएगा, ये मेरे पास चार गया, ये दो आएगा, ये पाँच और तीन पंद्रह बचेगा, और ये मेरे पास तीन और नौ सत्ताईस बचेगा, ठीक है। सम करूंगा मैं तो पच्चीस और छः सात बयालीस, बयालीस और पच्चीस सड़सठ, सड़सठ तो अपने आप में एक प्राइम नंबर होता है, तो आगे किसी को काट ही नहीं पाएगा। तो मेरा जो इनिशियल रेशियो होगा वो सिक्सटी सेवन रेशियो होगा, ऑप्शन नंबर सी यही करेक्ट है। चलेंगे आगे, क्लियर। अब इसी सवाल को देखो, मैंने अभी पूरा कराया, अगर आप और स्मार्टली चलना चाहते थे आप इस सवाल को, क्योंकि मैं देखता है यहाँ पे चार ऑप्शन जो मुझे दे रखे हैं, एक 71 रेशियो है, एक 59, एक 67, एक 71, ये चारों के चारों क्या है, प्राइम नंबर्स हैं या नहीं है। अगर मैं इस पूरे क्वेश्चन को सोल्व करने की जगह मैं सिर्फ इतना ही सोल्व करता, मैं ए वाला पार्ट निकालता, आप कहते सर बीस इंटू बीस इंटू पाँच है मेरे पास और यहाँ पे चौबीस इंटू सात, अभी मुझे पता नहीं आगे किसी से कटेगा या नहीं कटेगा। मैं अगर खाली इसे सोल्व करता, देखो यहाँ पे अगर 71 वाले दो हैं तो ये मेरे दिमाग में थोड़ी सी कंफ्यूजन क्रिएट कर सकते हैं कि अगर ये ए वाला पार्ट मेरा 71 का मल्टीपल हो जाए तो उस केस में तो क्या होगा, उस केस में मुझे आगे भी सोल्व करना पड़ेगा। अदरवाइज मैं सिर्फ इतना सोल्व करता हूँ, चार का मल्टीपल सारे कॉमन आगे कटेगा वो मुझे अभी नहीं पता, तो मैंने इसलिए अभी चार वाला नहीं काटा। मैं कहूँगा ये सौ है और ये मेरे पास 168 है, तो ये वाली वैल्यू मेरे पास हो गई 268। चारों में से कौन सी वैल्यू ऐसी है चारों रेशियो में से जिससे 268 कंप्लीटली डिविजिबल है? आप कहेंगे सेवन से 71 से ट्राई करूंगा, नहीं कट रहा। मैं 59 से ट्राई करूंगा, नहीं कट रहा। मैं 67 से ट्राई करूंगा, 67 से 4 टाइम्स अगर मैं गया तो ये मेरे पास ये आ रहा है, तो ये 67 से ही कट रहा है और 71 से फिर से नहीं कटेगा, तो मेरा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ये ही होगा। तो ये चीज़ ऑब्जर्व की जा सकती है, लेकिन जरूरी नहीं है एग्जाम टाइम में ये चीज़ आप सोच पाओ। ऑल्दो आप प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा करोगे क्वेश्चंस की तो ये चीज़ें आपके दिमाग में अपने आप आने लगेंगी, ठीक है। चलूँ मैं आगे, इसलिए प्रैक्टिस जरूरी है जिससे कि हम बेस्ट अप्रोचेस एग्जाम में यूज कर पाएँ। अब देखो मेरे पास सवाल में क्या कहता है, ए बी सी ने मिलकर एक बिजनेस स्टार्ट करा, इनकी इन्वेस्टमेंट कितनी थी, एक ही थी एक लाख, इसकी थी एक लाख चालीस हज़ार और इसकी थी दो लाख। तो जब भी इस तरह का सवाल होगा, जितनी भी एक्स्ट्रा फालतू की जीरो होंगी, चार जीरो यहाँ पे हैं, चार जीरो यहाँ पे हैं, चार जीरो यहाँ पे हैं, तो मुझे पता है रेशियो से ही काम लेना है इन्वेस्टमेंट में, तो मैंने चार चार जीरो हटा दी। तो मैंने कहा ए ने बिजनेस में लगाए दस रुपये, बी ने लगाए चौदह रुपये और सी ने लगाए बीस रुपये। तीन महीने के बाद सी ने बिजनेस छोड़ दिया। तो अब मैं यहाँ पे लिखना स्टार्ट कर देता हूँ ए बी सी। सी ने कितने महीने के बाद छोड़ा, तीन, तो बीस इंटू तीन इसकी प्रॉफिट का रेशियो रहा होगा, ठीक है।
Seven months after C left business, B also left the business. अब सात महीने बाद सी ने तीन महीने बाद छोड़ा, उसके भी सात महीने के बाद बी छोड़ रहा है, तो सात और तीन दस, बी ने दस महीने तक बिजनेस में पैसे लगाए रखे कितने, चौदह। ठीक है, आगे कहता है B and C took their investment with them. जब उन्होंने बिजनेस छोड़ा तो अपने पैसे भी ले गए। चलो नहीं भी बताते तो हम समझ जाते ये चीज़। साल के अंत में सी का जो शेयर है प्रॉफिट का वो वन वन फाइव फाइव है, तो हमें बताना है कि total share of profit A और बी का टोटल शेयर क्या होगा प्रॉफिट में। चलो तो ए की कहीं बात नहीं करी गई तो मतलब साल के अंत तक ए ने पैसा लगाया होगा, दस रुपये लगाए थे कितने महीने के लिए, बारह महीने। अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करूं, मैं चाहूँ तो इसे टू से काट सकता हूं या फोर से ही काट सकता हूं। चलो फोर से काट देते हैं, यहाँ से काटूंगा तीन, ये पाँच और सात पैंतीस, और यहाँ पे काटूंगा तो पाँच। पंद्रह रेशियो मेरा किसके बराबर है, पंद्रह रेशियो बराबर दे रखा है वन वन फाइव फाइव के। हमें वैल्यू बतानी है तीस और पैंतीस, सिक्सटी फाइव रेशियो की। तो एक चीज़ तो मुझे दिख रहा है सिक्सटी फाइव किसका मल्टीपल है, ये तो मल्टीपल है हमारा थर्टीन का, तो थर्टीन का आंसर मेरा जो भी मल्टीपल होगा वो मेरा इस सवाल का उत्तर आएगा। चेक करने से पहले चलो बेसिक से कर लो। ये मेरे पास सेवन टाइम्स जाएगा, ये सेवन टाइम्स जाएगा, सिक्सटी फाइव इंटू में सेवेंटी सेवन है, लास्ट डिजिट फाइव आएगी लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं। सिक्सटी फाइव सेवन जा कितना होगा मेरे पास, लास्ट टू डिजिट से होगा क्या, लास्ट टू डिजिट से ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, लास्ट टू डिजिट से कर लो आप, ठीक है। यहाँ पे सेवेंटी सेवन है, यहाँ पे सिक्सटी फाइव है, सेवन फाइव जा thirty, five three carry forward, seven into eleven seventy seven और थ्री जीरो जीरो फाइव लास्ट की दो डिजिट आएंगी फाइव जीरो, ठीक है। वैदिक मैथ्स में मैंने बताया है आपको कैसे लास्ट टू डिजिट पीछे से कैसे टर्म्स निकाल सकते हैं। अगर मेरे पास नंबर हो सेवन सिक्स एट सेवन और वन थ्री टू एट, अगर मुझे इसकी लास्ट टू डिजिट निकालनी हो मल्टीप्लाई करके तो कैसे करते हैं पता है ना। पहले मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फाइव कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। फिर मैं क्रिस क्रॉस में जाऊंगा, सिक्स एट जा फोर्टी एट और सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन प्लस फोर्टी एट, यहाँ पे मेरे पास क्या है फोर्टीन है, फाइव कैरी फॉरवर्ड था इधर, सेवन टू जा फोर्टीन, सिक्स एट जा कितना है फोर्टी एट है। अब यूनिट डिजिट ही चाहिए ना मुझे, इस प्लेस पे जो डिजिट चाहिए, अगर सेकंड लास्ट डिजिट निकालनी है तो पीछे की तीनों का सम कर दो, पाँच चार नौ और आठ सत्रह, लास्ट टू डिजिट ऐसे निकल गए। फिर लास्ट थ्री डिजिट निकालना हो तो आगे का पूरा प्रोसेस जो कैलकुलेशन ट्रिक वाली वीडियो है वो आप देख सकते हैं, इसके लिए अगर नहीं पता है जो पेड कोर्सेज है उसमें भी कैलकुलेशन ट्रिक्स में मैंने करा रखा है। अगला सवाल, हमारे पास एवरेज के दो क्वेश्चन पूछे गए एग्जाम में, तो वो दोनों क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो सवाल में क्या है, एक क्लास के अंदर सात स्टूडेंट्स का एवरेज दे रखा है ट्वेंटी एट ईयर्स, पहले तीन स्टूडेंट का एवरेज है तीस साल और जो फोर्थ स्टूडेंट है वो चार साल कम है किससे, फिफ्थ स्टूडेंट से। लास्ट के जो दो स्टूडेंट हैं उनकी एज सेम है और वो पाँच ज़्यादा है किससे, average of first three students, तो हमें बताना है average of fourth and fifth student. अब स्टूडेंट इस ना इस क्वेश्चन में काफ़ी सारा फालतू का डेटा दे रखा है, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है। हमारे पास सात स्टूडेंट हैं, इन सभी सातों स्टूडेंट की एवरेज एज दे रखी है ट्वेंटी एट ईयर्स। जो फर्स्ट थ्री स्टूडेंट हैं उनकी एवरेज एज दे रखी है हमें थर्टी ईयर्स। चौथे और पांचवें स्टूडेंट की एज के बारे में इनका एवरेज हमें निकालना है, इसके बीच में कुछ रिलेशन दे रखा है। और जो मेरा छठा और सातवां स्टूडेंट है, ठीक है, स्टूडेंट सिक्स और सेवन जो है उनकी जो एवरेज एज है इस एवरेज एज से पाँच साल ज़्यादा है, तो इनकी एवरेज एज मुझे दे रखी है पैंतीस साल। तो हमें बताना है एवरेज एज फोर्थ और फिफ्थ स्टूडेंट की क्या होगी। क्या मैं यहाँ पे डेविएशन का कंसेप्ट लगा के इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकता हूँ? आप कहेंगे सर डेविएशन अगर आप यूज कर रहे हैं तो मैं एवरेज एज सभी स्टूडेंट की ट्वेंटी एट है तो ट्वेंटी एट से ही डेविएशन निकालूंगा। तो मेरे पास यहाँ पे डेविएशन कितना होगा, जीरो होगा। यहाँ पे डेविएशन कितना होगा, दो स्टूडेंट पे प्लस टू का, तीन स्टूडेंट पे प्लस टू का। यहाँ पे दो स्टूडेंट्स हैं मेरे पास, इन दो स्टूडेंट पे डेविएशन कितने का होगा, अट्ठाईस और यह है पैंतीस, सात का। तो नेट डेविएशन अगर मैं चेक करूँ, यहाँ पे मेरे पास जीरो का है, ठीक है, यहाँ पे तीन स्टूडेंट पे दो का है तो प्लस सिक्स का डेविएशन है। यहाँ पे मेरे पास दो स्टूडेंट पे सात का डेविएशन है तो सात दूनी चौदह का डेविएशन है। तो मेरे पास जो डेविएशन निकल के आया चौदह और छः बीस का डेविएशन निकल के आया प्लस में इधर। तो ये जो बीस का डेविएशन पॉजिटिव में आया है, यही बीस का डेविएशन मुझे क्या चाहिए, नेगेटिव में चाहिए, जिससे कि नेट डेविएशन जीरो हो। ठीक है, अगर बीस का डेविएशन दो स्टूडेंट पे नेगेटिव में चाहिए तो एक स्टूडेंट पे डेविएशन कितने का चाहिएगा मुझे, माइनस दस का चाहिएगा। अगर यहाँ पे डेविएशन मुझे माइनस दस का चाहिए तो यहाँ पे दो स्टूडेंट की एवरेज ऑल एंड सभी का एवरेज अट्ठाईस चल रहा था, माइनस दस का डेविएशन घटाऊंगा तो अट्ठाईस माइनस दस मेरे पास कितना होगा, अट्ठारह। तो इन दोनों स्टूडेंट्स की एवरेज एज क्या होगी, अट्ठारह। ये क्वेश्चन ओरली भी किया जा सकता था बिना पेन चलाएं। मैं दोबारा अगर रिपीट करना चाहूँ तो दोबारा भी कर सकता हूँ, अगर आप बेसिक से देखना चाहें तो बेसिक से भी कर सकते हैं। मान लो मैं इनका एवरेज एज क्या मान लूँ, अभी हो सकता है कुछ लोगों को फास्ट लगा हो तो पहले मैं दोबारा रिपीट करूंगा, इसे बेसिक से कर लेते हैं। मैंने कहा इन दोनों स्टूडेंट की एवरेज मैंने मान ली एक्स, इसमें डेविएशन मैं ट्वेंटी एट से निकाल रहा हूँ तो जीरो का है, यहाँ पे डेविएशन दो का आया तीन स्टूडेंट पे तो छः, यहाँ पे मेरे पास दो स्टूडेंट पे सात का डेविएशन तो फोर्टीन, और यहाँ पे दो स्टूडेंट है मेरे पास एक्स एवरेज था, डेविएशन कितने का होगा अट्ठाईस से, एक्स माइनस अट्ठाईस, और कितने पे है, दो स्टूडेंट पे है तो टू इंटू में एक्स माइनस अट्ठाईस। डेविएशन का सम क्या होगा, जीरो होगा, नेट डेविएशन तो जीरो ही होगा, मेरा ट्वेंटी एट से कंपेयर कर रहा था। इसे सोल्व करूंगा तो मेरे पास एक्स का मान आ जाएगा एटीन। ये हो गया बेसिक तरीका एक डेविएशन से। अब मैं इस क्वेश्चन को बस डायरेक्टली करना चाहता हूँ।
बेसिक से करते तो आपका बेसिक होता है इसका सेवन इंटू में ट्वेंटी एट, ये टोटल सम हो गया सभी स्टूडेंट का। पहले तीन स्टूडेंट का क्या है, एवरेज तीस है तो तीन इंटू में तीस हो गया। फिर दो स्टूडेंट का एवरेज मैं मान लेता हूँ एक्स है तो ये टू एक्स हो गया, और बाद के दो स्टूडेंट का एवरेज इससे पाँच ज़्यादा है तो दो इंटू में पैंतीस हो गया। तो ऐसे करना चाहें तो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, तो ये ऐसे भी किया जा सकता था। यहाँ पे भी यूनिट डिजिट तीन तरह की डिफरेंट यूनिट डिजिट मुझे मिल रही हैं, तो यूनिट डिजिट से अगर मैं ट्राई करता हूँ तो मेरे पास सात इंटू में आठ, सात इंटू आठ फिफ्टी सिक्स, सिक्स आएगा, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे जीरो है तो जीरो आएगा, यहाँ पे सिक्स में से जीरो घटाऊंगा तो जीरो बचेगा, और सिक्स डिवाइडेड बाई टू क्योंकि ये टू एक्स है। अब सिक्स डिवाइडेड बाई टू क्या यूनिट डिजिट मिल सकती है, या तो ये नॉर्मल सिक्स हो, सिक्स के आगे कुछ वैल्यू होगी, सिक्स के आगे कोई भी वैल्यू हो, सिक्स डिवाइडेड बाई टू या तो मुझे ये देता है थ्री या मुझे देता है एट। क्यों, अगर ये नॉर्मल सिक्स है तो यूनिट डिजिट थ्री बचेगी। अब इसमें यहाँ पे अगर ओड वैल्यू है, वन सिक्स होता तो एट बचता, या थ्री सिक्स होता तो फिर वन एट बचता, ऐसे होता है। अगर इवन वैल्यू होती टू फोर सिक्स एट टेन तो उस केस में यहाँ पे मुझे ये पूरा पूरा कट जाता इवन वैल्यू, और सिक्स डिवाइडेड बाई टू सिर्फ थ्री देता। तो जब सिक्स बाई टू कर रहा हूँ तो या तो लास्ट डिजिट मुझे थ्री मिलेगी या फिर एट मिलेगी, और एट ऑप्शन नंबर सी में है तो मेरा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये बेसिक से भी कर लेते तो भी कोई दिक्कत नहीं थी। अब फास्ट मेथड जो है, एग्जाम बेस्ड मेथड जो है, मैं फटाफट से वो करता हूँ जो आपको एग्जाम में यूज करना है। आपने कहा कि सात स्टूडेंट का एवरेज है अट्ठाईस, दो स्टूडेंट का एवरेज कितना है तीस है, तो कितना, तीन स्टूडेंट का एवरेज कितना है पहले तीस है, तो कितना ज्यादा हो गया, दो डेविएशन से ज्यादा हो गया। तीन स्टूडेंट का तो चेंज कितना हो गया डेविएशन में, दो इंटू तीन छह। फिर मेरे पास दो स्टूडेंट का एवरेज है जो मुझे निकालना है, उसके बाद बाकी के दो स्टूडेंट हैं जिनका एवरेज है, इस पहले दो स्टूडेंट तीन स्टूडेंट का जो डेविएशन था वो प्लस दो का था, अब बाकी के लास्ट के दो स्टूडेंट हैं उनका डेविएशन कितना है और पांच ज्यादा है उनका एवरेज वेट, तो दो और पांच सात का डेविएशन होगा कितने स्टूडेंट पे, दो पे, तो छह प्लस सात दूनी चौदह, तो नेट डेविएशन मेरे पास जो बाकी के पांच स्टूडेंट में है वो प्लस ट्वेंटी का चल रहा है, और मुझे नेट डेविएशन तो क्या करना पड़ेगा, जीरो करना पड़ेगा सात स्टूडेंट्स में। तो ये जो ट्वेंटी का डेविएशन आया ये हम किसमें बांटेंगे, इन दो स्टूडेंट से हमें वापस लेना है, तो दो से भाग करूंगा तो मेरे पास बचेगा दस। तो हर एक स्टूडेंट से मुझे कितना, जो बीच के दो स्टूडेंट बचे हैं जिनका एवरेज वेट पटना है, उनमें से मुझे क्या करना पड़ेगा, उनका जो इनिशियल एवरेज था उससे दोनों का जो एज होना चाहिए वो दस दस साल कम होगा, तब जाके मेरे पास डेविएशन मेंटेन रहेगा, नॉन नेट डेविएशन जीरो आएगा। तो मैं क्या कहूँगा, मैं कहूँगा अट्ठाईस में से दस घटा दो, मेरा आंसर होगा अट्ठारह साल। अब ये सिंपल क्वेश्चन में तो इसमें ज़्यादा नीड नहीं थी, अगर बाईस पचास सौ स्टूडेंट हो उसमें अलग अलग सिक्सटी सेवन स्टूडेंट्स का इतना, सेवेंटी फाइव स्टूडेंट्स का इतना, ऐसा कुछ दे रखा हो तो उसमें हम डेविएशन से थोड़ा और जल्दी काफ़ी कैलकुलेशन को अपनी बचा लेते हैं। अब देखो ये सवाल है मेरे पास, हमें बताना है डिफरेंस क्या होगा average of first 148 even positive numbers and first 129 odd positive numbers में। ठीक है, sum of n natural even numbers का सम होता है मेरे पास n इंटू में।
sorry sum of n even natural numbers का सम होता है एन इंटू में एन प्लस वन, ठीक है। और अगर इनका एवरेज निकालूं तो एन से डिवाइड करके मेरे पास बचता है n plus one. Sum of n odd natural numbers का सम होता है एन स्क्वायर और उसका एवरेज निकालूं तो मेरे पास होता है एन, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास 148 पॉजिटिव इवन नंबर्स का सम अगर मैं एवरेज निकालता हूँ तो वो आया मेरे पास एन प्लस वन, तो ये 148 प्लस वन डेट इज 149 बनेगा। और हमारे पास कितने ओड नंबर्स लेने हैं, 129, तो यहाँ पे 129 ही इनका क्या होगा, एवरेज भी होगा। 149 माइनस 129 इज 20। ये मेरा इस सवाल का उत्तर है, ठीक है। ये मैं लिख देता हूँ, average of n natural even numbers, वो भी क्या, फर्स्ट, और ये मेरे पास average of first n odd numbers, ये हमारा फॉर्मूला होता है, सब पढ़ाया हुआ है। प्रॉफिट एंड लॉस के आठ क्वेश्चंस थे हमारे पास एग्जाम में, उसके बाद टाइम एंड वर्क और टाइम स्पीड। देखो हमारे पास क्वेश्चन क्या है, देखो क्वेश्चन में क्या आता है, सेलिंग प्राइस ए और बी का सेम दे रखा है हमें, ठीक है। ए सोल्ड करता है आर्टिकल को 28% के प्रॉफिट पे और बी बेचता है अपने आर्टिकल को 24% के लॉस पे। दोनों आर्टिकल का जो टोटल सेलिंग प्राइस है वो हमें दे रखा है 48640, तो हमें बताना है cost price of A and B क्या होगा। अब यहाँ पे ए का भी बताना है, बी का भी बताना है। अगर मैं ऑप्शन को ध्यान से देखूं, आप देखेंगे ए का चारों ऑप्शन में कॉस्ट प्राइस अलग है, बी का चारों ऑप्शन में कॉस्ट प्राइस अलग है। तो मैं चाहूँ तो खाली ए का कॉस्ट प्राइस या खाली बी का कॉस्ट प्राइस निकाल दूँ तब भी मेरा आंसर सेम आ जाएगा। दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है और कंबाइंड सेलिंग प्राइस दोनों का इतना है, तो एक का सेलिंग प्राइस कितना होगा, आप कहेंगे two four three two zero two से डिवाइड कर दिया मैंने, ठीक है। अब यहाँ पे आप ए से करना चाहो तो ए से, बी से करना चाहो तो बी से, जिसमें आप कंफर्टेबल हो उससे कर लेते हैं, ठीक है। बी का निकालने क्या, बी की ज़्यादा जीरोज हैं, ए का भी आसानी है, चलो कोई भी निकाल लो, ठीक है। मैंने ए को बेचा 128% के किस पे, प्रॉफिट पे, तो कितने का बेचा होगा, अगर कॉस्ट प्राइस को मैं 100 रेशियो मान लूँ तो 128 रेशियो का बेचा होगा। 128 रेशियो इसे रिप्रेजेंट करता है, तो एक ratio 24320 divided by 128, और मुझे क्या बताना है, 100 रेशियो का मान, तो इनटू में 100 कर दूंगा तो ये मेरा क्या आ गया, ए का कॉस्ट प्राइस आ गया। अब सोल्व करेंगे, देखो चारों ऑप्शन में मेरे पास तीन जीरो तो हैं ही, तो ये तीन जीरो तो यहाँ से मुझे मिल ही रही हैं, तो यहाँ पे ये वाली टर्म मेरी पूरी की पूरी 128 से कटेगी। 8 में किससे मल्टीप्लाई करूँ कि 2 आ जाए, आप देखेंगे 8 इंटू फोर करूँ तो भी मुझे यूनिट डिजिट में यहाँ पे क्या मिलता है, 2 मिलता है।
एट फोर जा थर्टी एट, और एट को मैं नाइन से मल्टीप्लाई करूँ तो भी मुझे यूनिट डिजिट में टू मिलता है सेवेंटी टू। तो मेरी जो भी तीन जीरो के बाद वैल्यू होगी या तो वो नाइन आएगी या फोर आएगी। फोर तो ऑप्शन में दे रखा है, नाइन ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा मेरा, करेक्ट होगा। क्लियर है सभी लोगों को समझ आ गया? आगे बढ़ता हूँ। कहता है एक पर्सन एक आर्टिकल को 18% की हानि पे बेचता है, ठीक है। अगर सेलिंग प्राइस को हम एक सौ चौवालीस रुपये से बढ़ा दें और कॉस्ट प्राइस को 30% से डिक्रीज कर दें तो प्रॉफिट होता है 20% का। हमें ओरिजिनल सेलिंग प्राइस बताना है। तो इस तरह के सवालों में कॉस्ट प्राइस को हम 100 रेशियो मान के सोल्व कर लेते हैं। कॉस्ट प्राइस को अगर मैंने कहा कि मेरे पास क्या है, इनिशियली 100% है या 100 रेशियो है। अब हुआ क्या, हमने इसे बेचा 18% के लॉस पे, तो मेरा जो इनिशियल सेलिंग प्राइस होगा इसमें 18 कम कर दूंगा तो ये मेरे पास आ जाएगा 82 रेशियो। आगे कहता है कि सेलिंग प्राइस को एक सौ चौवालीस रुपये से बढ़ाना है और कॉस्ट प्राइस को 30% से कम करना है। कॉस्ट प्राइस 30% से रिड्यूस करा तो मेरे पास रह जाएगा 70, ठीक है। और इस ये करने के बाद मुझे क्या होता है, 20% का प्रॉफिट होता है, ठीक है। सेलिंग प्राइस मैं घटा रहा हूँ कितना, ये रुपीज में घटा रहा हूँ माइनस वन फोर्टी, सेलिंग प्राइस को इंक्रीज कर रहा हूँ वन फोर्टी फोर और मुझे प्रॉफिट हो रहा है ट्वेंटी परसेंट का। ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट अब सेवेंटी पे होगा, सेवेंटी का ट्वेंटी परसेंट फोर्टीन, तो ये वाली वैल्यू आएगी मेरे पास एट्टी फोर रेशियो। पुराना सेलिंग प्राइस है एट्टी टू रेशियो, नया सेलिंग प्राइस है एट्टी फोर रेशियो और डिफरेंस है यहाँ पे टू रेशियो का। मैंने सेलिंग प्राइस कितना बढ़ाया, एक सौ चौवालीस से बढ़ाया, तो दो रेशियो एक सौ चौवालीस को रिप्रेजेंट करेगा। मुझे वैल्यू किसकी बतानी है, मुझे पुराना सेलिंग प्राइस बताना है। पुराना सेलिंग प्राइस था एट्टी टू रेशियो, ठीक है। तो यहाँ पे टू में फोर्टी वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास एट्टी टू रेशियो आएगा। तो यहाँ पे फोर्टी वन, वन फोर्टी फोर में किससे मल्टीप्लाई, फोर्टी वन से मल्टीप्लाई करके मुझे आंसर मिलेगा। यूनिट डिजिट से करूँ तो फोर इंटू वन फोर, ये दोनों आंसर हो सकते हैं, ये दोनों नहीं होंगे। पूरा ही मल्टीप्लाई कर देता हूँ, सेकंड लास्ट डिजिट भी निकाल लो। यहाँ पे फोर्टी वन से करना है, फोर वन जब फोर, फोर आ गया, फोर सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी, जीरो आएगा, zero four, last two digit zero four, option number B is correct. खत्म हो गया सवाल, ठीक है। चलूँ आगे। एक आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस अट्ठाईस सौ रुपये है। अगर सेलिंग प्राइस पे प्रॉफिट परसेंटेज निकाला जाए तो वो बीस परसेंट है। हमें बताना है एक्चुअल प्रॉफिट रुपीज में क्या होगा, ठीक। अगर मैं बात करता हूँ ट्वेंटी परसेंट सेलिंग प्राइस पे प्रॉफिट, ट्वेंटी परसेंट होता है वन बाय फाइव। अगर सेलिंग प्राइस फाइव है तो प्रॉफिट कितने का होगा, एक का होगा। तो कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा मेरे पास, सेलिंग प्राइस में से प्रॉफिट को घटाऊंगा तो कॉस्ट प्राइस आएगा मेरे पास पाँच में से एक घटाया चार। कॉस्ट प्राइस आर्टिकल का कितना है, अट्ठाईस सौ है। हमें ओरिजिनल प्रॉफिट बताना है। चार रेशियो अट्ठाईस सौ के बराबर, तो एक रेशियो किसके बराबर, सात सौ के, चार इंटू सात सौ इज अट्ठाईस सौ। क्वेश्चन खत्म। अगला सवाल।
क्वेश्चन में कहता है एक आर्टिकल को अगर पाँच परसेंट के डिस्काउंट पे बेचा गया तो प्रॉफिट होगा हमें फोर्टीन परसेंट। ठीक है, हमें बताना है अगर डिस्काउंट ग्यारह परसेंट दे दिया तो प्रॉफिट क्या होगा। बिल्कुल बेसिक से करेंगे, हमें पता है कॉस्ट प्राइस रेशियो एमआरपी क्या होता है। अगर मैं एमआरपी पे कुछ डिस्काउंट देता हूं तो वो हंड्रेड माइनस कॉस्ट प्राइस के रेशियो, हंड्रेड माइनस कितना डिस्काउंट दिया पाँच, ये कॉस्ट प्राइस के रेशियो को रिप्रेजेंट करेगा और एमआरपी का रेशियो क्या रिप्रेजेंट करता है, हंड्रेड प्लस जो प्रॉफिट हो रहा है कॉस्ट प्राइस पे। प्रॉफिट कितना हो रहा है हमें फोर्टीन का। तो मेरे पास कॉस्ट प्राइस रेशियो एमआरपी ये नाइन्टी फाइव बना और ये वाली वैल्यू वन वन फोर, अगर मैं नाइनटीन से काट दूँ तो ये मेरे पास फाइव रेशियो सिक्स आ गया। ठीक है, तो मेरे पास अगर कॉस्ट प्राइस पाँच है तो मेरे पास एमआरपी कितना होगा, छः होगा। हमें बताना अगर मैं ग्यारह परसेंट का डिस्काउंट दे दूं तो प्रॉफिट कितना होगा। सिंप्लीफाई करने के लिए इसे पाँच को अगर मैं सौ बना लूँ, कॉस्ट प्राइस सौ है तो मेरा एमआरपी कितना हो जाएगा, ये मैंने बीस से गुना करा, इसमें भी बीस से गुना कर देता हूँ, ये वाली वैल्यू मेरे पास एक सौ बीस हो जाएगी। अब मुझे एक सौ बीस पे कितने का डिस्काउंट देना है, ग्यारह परसेंट का। इसका ग्यारह परसेंट कितना होगा, या तो मैं एट्टी नाइन से मल्टीप्लाई कर दूँ, वरना इसका ग्यारह परसेंट निकालूंगा, दस परसेंट बारह हो गया और ग्यारह percent thirteen point two, thirteen point two इसमें घटाऊंगा तो मेरे पास one zero six point eight, profit कितने का हो जाएगा, सिक्स पॉइंट एट परसेंट का। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, देखो यहाँ पे मेरे पास क्या है, एमआरपी ये है, ठीक है, एमआरपी है एक सौ बीस रुपये, कॉस्ट प्राइस है सौ रुपये, प्रॉफिट कितने का है अगर एमआरपी बेचूंगा बीस। अब मुझे डिस्काउंट कितना देना है, ग्यारह परसेंट का, तो इसका ग्यारह परसेंट निकालूंगा तो ग्यारह इंटू बारह एक सौ बत्तीस और एक पॉइंट और आएगा थर्टीन पॉइंट टू। इतना कम में बेच रहा हूँ, प्रॉफिट पहले इतना था, इतना सस्ता दे दिया तो कितने का प्रॉफिट बचा, बीस में से तेरह दशमलव दो को घटाया तो सिक्स पॉइंट एट। क्लियर है क्वेश्चन सभी को? चलें आगे। अब देखो मेरे पास क्या था, एक आर्टिकल है जिसे पच्चीस परसेंट के लॉस पे बेचा गया। कॉस्ट प्राइस को सौ रेशियो मान लूँ तो सेलिंग प्राइस मेरा हो जाएगा पिछहत्तर। अब हमने क्या करा, कॉस्ट प्राइस को डबल कर दिया, ठीक है, जो सेलिंग प्राइस है हमने उसे कितने से बढ़ा दिया, सेलिंग प्राइस को बढ़ा दिया हमने छह सौ साठ रुपीज से, ठीक। तो कहता है कि हमें क्या होता है बीस परसेंट का प्रॉफिट। अब कॉस्ट प्राइस मेरा डबल हो गया, इस पे बीस परसेंट का प्रॉफिट लूंगा तो कितना हो जाएगा, चालीस का प्रॉफिट, चालीस रेशियो का, तो ये दो सौ चालीस रेशियो हो गया, ठीक है। सेलिंग प्राइस पहला था पिछहत्तर रेशियो, नया है दो सौ चालीस रेशियो। कितना बढ़ाया था मैंने सेलिंग प्राइस, छः सौ साठ रुपये। तो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस बताना है, मतलब सौ रेशियो का मान बताना है। कितना बढ़ गया, एक सौ चालीस और पच्चीस, एक सौ पिछहत्तर रेशियो। एक सौ पचहत्तर रेशियो अगर सिक्स सिक्सटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक सौ पचहत्तर ये कुछ हो रहा है, एक सेकेंड, एक सौ चालीस और पच्चीस, एक सौ पचहत्तर, ठीक है। तो सौ रेशियो का मान क्या होगा, सबसे पहले तो ये सात से कटेगा क्या? नहीं कटेगा, कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक करी है, just give me a second. पच्चीस परसेंट का लॉस पे बेच रहे हैं, कॉस्ट प्राइस डबल करा, सेलिंग प्राइस छः सौ साठ बढ़ाया, प्रॉफिट हुआ ट्वेंटी परसेंट का, दो सौ चालीस, ठीक है। Original cost price of the article पच्चीस, एक सौ पैंसठ है ये, सॉरी, और यहाँ से एक सौ पैंसठ का चार गुना होता है छः सौ साठ, तो एक रेशियो चार के बराबर, सौ रेशियो चार सौ के बराबर, four hundred is the answer. ठीक, अगला सवाल, एक आर्टिकल को हमने fifty four thousand one fifty rupees का बेचा, पहला डिस्काउंट दिया इस पर बारह परसेंट का और दूसरा डिस्काउंट दिया इस पर अट्ठारह परसेंट का, तो हमें बताना है आर्टिकल का मार्क्ड प्राइस क्या था। ठीक है, तो चार ऑप्शंस भी दे रखे हैं यहाँ पे, एक seventy eight thousand, eighty one thousand, seventy five thousand and seventy two thousand. ठीक है, चाहे तो हम डायरेक्टली ऑप्शन से करें या फिर बेसिक से ही करते हैं, चलो छोड़ो। मेरे पास एमआरपी है, ठीक है, बारह परसेंट का डिस्काउंट दूंगा तो अट्ठासी परसेंट पे बेचूंगा, और फिर मैं अट्ठारह परसेंट का डिस्काउंट दूंगा इसके ऊपर और तो बयासी परसेंट पे बेचूंगा। सेलिंग प्राइस कितना है, five four one two zero. हमें बताना है एमआरपी का मान क्या होगा। क्या हम यूनिट डिजिट से ट्राई करने की कोशिश करें? कुछ ज़्यादा बेनिफिट तो हमें नहीं मिलेगा, कैलकुलेशन ही कर लेते हैं, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर मैं इसे चार से काटूं या ग्यारह से इसे काट देता हूँ, ग्यारह से काटा आठ टाइम और ग्यारह से काटूंगा तो चौक निम्मा दो, ठीक है। अब इसे दो इकतालीस से काटूंगा, ये इकतालीस से पूरा पूरा कटना चाहिए, ठीक है। फोर्टी वन ये ट्वेल्व टाइम्स जाएगा, वन ट्वेंटी, ठीक। आठ से काटूंगा तो ये पंद्रह आएगा और ये मेरे पास कितना आएगा, पचास आएगा दो से काटने के बाद। तो मेरे पास पचास इंटू में पंद्रह पिछहत्तर, option number C is correct. ठीक है, बेसिक से कैलकुलेशन करी, ज़्यादा दिमाग लगाता उसमें भी टाइम लगता, बेसिक कैलकुलेशन में भी टाइम लगा, तो बेसिक से ही कर लिया। क्वेश्चन में क्या दे रखा है हमें, कहता है एक आर्टिकल का जो एमआरपी है वो अट्ठाईस हज़ार रुपये है, ठीक है। इसे दो तरीके दे रखे हैं, इनमें से किसी एक तरीके से बेचा जाता है। पहला तरीका क्या है कि इस पे सिंगल डिस्काउंट दे दो चौबीस परसेंट का, दूसरा तरीका क्या है इस पे दो सक्सेसिव डिस्काउंट दो, एक दो सोलह परसेंट का और एक दो दस परसेंट का। हमें बताना है कौन से तरीके में हमें लोएस्ट सेलिंग प्राइस मिलेगा और उस जो सेलिंग प्राइस होगा उसकी वैल्यू क्या होगी। तो डायरेक्ट कर लो, देखो ये चौबीस परसेंट है, इसका इफेक्टिव डिस्काउंट कितना होगा, सोलह जमा दस छब्बीस माइनस वन पॉइंट सिक्स, तो ये होगा मेरे पास चौबीस दशमलव।
चार, ठीक है। तो डिस्काउंट ज़्यादा मुझे इसमें मिल रहा है, तो सेलिंग प्राइस की लोएस्ट वैल्यू वे बी में मिलेगी, तो ये होगा या ये होगा। अब मुझे कितना डिस्काउंट दिया, 24.4 का दिया, कितने पे बेचेंगे, 75.6 में बेचेंगे, तो 28,000 का 76 पॉइंट 75.6% निकालना है। आप देखेंगे परसेंट है तो डिवाइडेड बाय 100 होगा, दो जीरो गई, ये पॉइंट हटाऊंगा तो एक और जीरो गई, तो मेरे पास आठ इंटू छः करूंगा, यूनिट डिजिट क्या आएगी, आठ आएगी, ठीक है। यूनिट डिजिट आठ ऑप्शन नंबर बी में है, तो ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। एट सिक्स फोर्टी एट। अब हमारे पास जो सवाल है वो सिंपल इंटरेस्ट के हैं। दो क्वेश्चन आए थे, कंपाउंड इंटरेस्ट का इस बार नहीं आया शायद क्वेश्चन। अच्छा, दो कंपाउंड इंटरेस्ट के भी होंगे, ठीक है। देखो ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ऑन आ सम ऑफ ये कर लो बस। हमें सिंपल इंटरेस्ट बताना है बारह हज़ार रुपये पे कितना होगा पंद्रह परसेंट पर एनम की दर से तीन साल का। सिंपल इंटरेस्ट एक साल में अगर पंद्रह परसेंट मिल रहा है तो तीन साल में कितना मिलेगा, पंद्रह इंटू में तीन पैंतालीस परसेंट। पैंतालीस परसेंट किसका, जो हमने पैसे निवेश करे हैं इसका, तो इसका पैंतालीस परसेंट निकाला, पैंतालीस इंटू बारह करता हूँ मैं तो पाँच सौ चालीस आता है, फाइव फोर जीरो जीरो मेरा आंसर होगा ऑप्शन नंबर। अगला सवाल कहता है दो हज़ार रुपये को मैंने सिंपल इंटरेस्ट पे दिया दस परसेंट पर एनम की ब्याज दर से, और चार हज़ार रुपये को मैंने पंद्रह परसेंट पर एनम की ब्याज दर से ब्याज पे दिया, कितने साल के लिए, तीन साल के लिए। टोटल सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा? आप कहेंगे सर दो हज़ार रुपये पे दस परसेंट के हिसाब से एक साल का ब्याज होगा, सॉरी बीस हज़ार रुपये दस परसेंट के हिसाब से एक साल का ब्याज होगा दो हज़ार, और चालीस हज़ार रुपये पंद्रह परसेंट के हिसाब से एक साल का ब्याज होगा कितना, छः हज़ार। ये तो हमारा एक साल का ब्याज निकल के आया, हमसे पूछा है तीन साल का ब्याज कितना होगा, तो मेरे पास तीन साल का ब्याज आठ हज़ार इंटू में तीन चौबीस हज़ार। ऑप्शन नंबर मेरा बी इज करेक्ट. दोनों सिंपल सवाल थे सिंपल इंटरेस्ट के। अब दो क्वेश्चन है कंपाउंड इंटरेस्ट के। देखो क्वेश्चन में क्या आता है, दो लोग हैं मेरे पास, विपुल और मनीष, ठीक है। विपुल ने पंद्रह हजार रुपये बीस परसेंट पर एनम की ब्याज दर से तीन साल के लिए दिए, और मनीष ने बीस हजार रुपये तीस परसेंट पर एनम की ब्याज दर से तीन साल के लिए दिए कंपाउंड इंटरेस्ट पे। हमें बताना है कि टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होगा जो विपुल और मनीष ने अर्न किया, ठीक है। तो सोल्व करेंगे, बीस परसेंट क्या होता है मेरे पास, बीस परसेंट होता है वन बाय फाइव, ठीक है। तो मतलब हमारे पास यहाँ पे वैल्यू निकल के आएगी, अगर पाँच रुपये निवेश करें तो छः मिलेंगे एक साल में, तीन साल की बात करूंगा तो इसका क्यूब करना पड़ेगा। ऐसे ही हमारे पास थर्टी परसेंट दे रखा है, मतलब दस रुपये निवेश करेंगे, तीन का ब्याज मिलके एक साल में अमाउंट दस का होगा तेरह, और तीन साल में करना पड़ेगा तो इसका क्यूब करना पड़ेगा। आप देखेंगे इसका क्यूब करूंगा, आ, ये पाँच और छः की जगह मैं दस और बारह कर रहा हूँ, इसके पीछे का रीजन अभी बताऊंगा। दस परसेंट का के बीस परसेंट का ब्याज दर है तो दस रुपये निवेश करूंगा तो बारह बनेंगे। क्यों मैंने करा, क्योंकि मुझे पता है यहाँ पे क्यूब करना पड़ेगा, और दस का क्यूब कितना होगा मेरे पास, हज़ार होगा, और हज़ार यहाँ पे ये भी हज़ार की टर्म्स में है और ये भी हज़ार की टर्म्स में है, तो मुझे डायरेक्ट वैल्यूज मिल जाएंगे, ठीक है। तो एक साल में इतना है, तीन साल में हज़ार का मेरा बनेगा कितना, वन सेवन टू एट, तो कितने का ब्याज मिलेगा, सात सौ अट्ठाईस का ब्याज मिलेगा अगर हज़ार रुपये निवेश करें किसने, विपुल ने, ठीक है। हज़ार रेशियो पंद्रह हज़ार के बराबर, एक रेशियो पंद्रह के बराबर, तो मेरे पास यहाँ पे इसे इंटरेस्ट कितना मिलेगा, इतना। ऐसे ही अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे मनीष की, तो दस रुपये इन्वेस्ट करेगा, तेरह बनेंगे एक साल में, तीन साल में कितना, हज़ार करेगा निवेश, तो टू वन नाइन सेवन मिलेगा, ठीक है। ब्याज कितना मिल गया, वन वन नाइन सेवन। हज़ार किसे रिप्रेजेंट करता है, दो हज़ार को, तो एक किसे रिप्रेजेंट करेगा, हज़ार बीस हज़ार को रिप्रेजेंट करता है, तो एक रिप्रेजेंट करेगा बीस को, तो इंटू में बीस कर दूंगा तो मेरा ये आ जाएगा इंटरेस्ट इसका। इन दोनों का मुझे क्या बताना है, सम बताना है। चारों ऑप्शंस दे रखे हैं यहाँ पे, तो देखो जीरो आएगी आएगी, लास्ट की टू डिजिट से ट्राई करूँ क्या मैं, लास्ट की टू डिजिट से करता हूँ, चलो सात दूनी चौदह चालीस, इसकी लास्ट टू डिजिट निकालूंगा, पंद्रह इंटू में आठ, एक सौ बीस, बारह कैरी फॉरवर्ड तीस, बीस और चालीस साठ, दो ऑप्शन में साठ आ रहा है, बात नहीं बनी, आगे ही सोल्व कर लेता हूँ। बयालीस चार कैरी फॉरवर्ड एक सौ पाँच, और यहाँ पे चौदह एक कैरी फॉरवर्ड नौ, एक कैरी तीन, इन दोनों को सम कर लो, नौ सौ बीस, नौ सौ चालीस, अट्ठारह सौ साठ, two four eight six two three था सॉरी ये three four eight six, option number six is option number C. चलें आगे, अगला सवाल हमारे पास, जो कंपाउंड इंटरेस्ट मिलता है हमें आठ परसेंट पर एनम की ब्याज दर से दो साल में, वो है इतना। हमें बताना है सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा सेम सम पे दो साल के लिए ही। अगर आठ परसेंट के हिसाब से दो साल का इफेक्टिव कंपाउंड इंटरेस्ट निकालूं तो वो क्या होगा मेरे पास, ये होता है एट प्लस एट सिक्सटीन और eight into eight divided by hundred, तो ये होता है पॉइंट सिक्स फोर। इसकी वैल्यू मुझे दे रखी है सिक्स सिक्स फाइव सिक्स, मुझे वैल्यू बतानी है सिक्सटीन परसेंट क्या होगी।
ठीक है, तो जो वैल्यू मेरे पास आएगी ये थोड़ी सी कम होगी इससे, लगभग हल्की बहुत कम होगी। चार ऑप्शंस दे रखे हैं, एक ये है, एक ये है, एक ये है, ये तो बहुत ज़्यादा कम हो गई, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। ऊपर के इन तीनों में से कोई आंसर होगा, जनरली चांसेस होंगे इजी वैल्यू हमारा आंसर निकल के आए। बाकी आप बेसिक से भी सोल्व करेंगे, वन सिक्स सिक्स फोर है, ठीक है। अगर मैं पॉइंट हटा दूं तो यहाँ पे दो जीरो लग जाएंगे और यहाँ से काटूंगा तो ये पूरा पूरा मेरा चार टाइम कट रहा है इससे शायद, अच्छा और चार चौक सोलह, ठीक है, पूरा चार टाइम जा रहा है चार सौ, और यहाँ पे चार सौ चौंसठ। ऑप्शन नंबर बी is correct. Question में कहता है ए अकेला एक काम को ग्यारह दिन में, बी अकेला उसी काम को बाईस दिन में और सी अकेला उसी काम को तैंतीस दिन में कर सकते हैं। किस तरीके से वो काम करते हैं? ए क्या करेगा, डे पहले दिन होता है ए और बी काम करेंगे, दूसरे दिन बी और सी, तीसरे दिन सी और ए, चौथे दिन फिर से ए और बी काम करेंगे और इस तरीके से सीक्वेंस चलता रहेगा। तो हमें बताना है कितने दिन में काम कंप्लीट होगा। ठीक, अगर मैं सोल्व करता हूँ, ए कितने दिन में कर रहा है, ग्यारह में, बी बाईस में कर रहा है और सी कर रहा है हमारा तैंतीस दिन में। टोटल काम इन तीनों का एलसीएम ये हो जाएगा मेरे पास छियासठ। ठीक है, ये टाइम है, ए की एफिशिएंसी, ए का एक दिन का काम छियासठ भाग ग्यारह छः, बी का एक दिन का काम तीन और सी का एक दिन का काम दो। पहले दिन ए और बी ने काम करा तो पहले दिन छः और तीन नौ काम होगा, दूसरे दिन बी और सी ने काम करा तीन और दो पाँच काम होगा, और तीसरे दिन फिर ए और सी काम करेंगे तो छः और दो आठ काम होगा। पहले तीन दिन में कितना काम होगा, नौ पाँच चौदह और आठ बाईस काम होगा। हमें बताना है अगर ये इसी तरीके से काम करे, क्योंकि चौथे दिन फिर से पहले दिन वाला रिपीट हो गया, फिर पांचवें दिन दूसरे दिन वाला रिपीट होगा, छठे दिन तीसरे दिन वाला, इसी सीक्वेंस में काम होगा तो टोटल काम कितने दिन में खत्म होगा। आप कहेंगे सर दे तो रखा है, तीन दिन में बाईस काम कर रहे हैं, हमें टोटल काम करना है छियासठ, ये तो इसका तीन गुना है, तो पूरा पूरा तीन गुना अगर कट रहा है तो कोई टेंशन नहीं लेना, इसमें भी तीन से गुना कर दूंगा। ऐसी काम की कितनी साइकिल, तीन साइकिल चलेंगी, तो तीन इंटू तीन नौ दिन, नौ दिन के अंदर पूरा कितना काम हो जाएगा, छियासठ काम हो जाएगा। ठीक है, अगर यहाँ पे पूरा का पूरा सिक्सटी सिक्स नहीं होता, मान लो सिक्सटी सिक्स की जगह मेरा टोटल वर्क होता से सेवेंटी फाइव और मुझे बताना होता कितने दिन में काम कंप्लीट होगा, तो हम कैसे करते हैं, हम कहते हैं सर तीन दिन में बाईस काम होता है, यहाँ पे टोटल काम है सेवेंटी फाइव, पहले मैं बाईस से डिवाइड करता सेवेंटी फाइव को, थ्री टाइम्स जाता सिक्सटी सिक्स, मेरे पास बचता कितना, यहाँ पे रिमाइंडर नाइन। अब इस पर्टिकुलर केस में क्या होता, अब मैं कहता तीन साइकिल तो मेरी चलेंगी बाईस बाईस काम की, तो नौ दिन के अंदर पहले बाईस इंटू तीन छियासठ काम होता। उसके बाद अब बारी किसकी आती है, अब मेरा नौ काम बचा हुआ है, बारी आती मेरी ए और बी के काम करने की। ए एक दिन में छः काम करता है, बी एक दिन में तीन, ए और बी साथ मिलके पहले दिन कितना काम करेंगे, नौ काम करेंगे। तो अगले दिन, अब एक दिन अगर मैं इसमें और बढ़ाऊं तो दस दिन, यहाँ पे काम कितना बढ़ेगा नौ, तो छियासठ और नौ पिछहत्तर काम, तो दस दिन में मेरा काम होता अगर टोटल काम सेवेंटी फाइव होता तो। इस तरीके से चलते हैं।
थोड़ा सा कंसेप्ट मैंने अल्टरनेट डेज वाला बताया आपको यहाँ पे। अब बहुत सरल सा सवाल है, ए एक काम का एक चौथाई नौ दिन में करता है तो पूरा काम कितने में करेगा? चार गुना टाइम में, छत्तीस दिन में। बी एक काम का टू बाई थर्ड करता है अट्ठाईस दिन में, तो पूरा काम कितने में करेगा? क्रॉस मल्टीप्लाई थ्री उधर मल्टीप्लाई होगा अट्ठाईस में और टू डिवाइड होगा, तो अट्ठाईस into three by two, fourteen into three, forty two days में। ठीक है, साथ मिलके काम करेंगे तो कितने दिन में ए और बी पूरा काम कंप्लीट कर देंगे। अगर ए का टाइम दे रखा है, बी का टाइम दे रखा है, तो टोटल टाइम जो ए और बी का होता है उसका फॉर्मूला होता है डायरेक्टली, ए को कितना टाइम लग रहा है छत्तीस, बी को लग रहा है बयालीस, छत्तीस प्लस बयालीस, थर्टी सिक्स इंटू में फोर्टी टू है यहाँ पे, और थर्टी सिक्स प्लस फोर्टी टू करूँगा तो मेरे पास ये सेवेंटी एट बनेगा, सेवेंटी एट, थर्ड सिक्स से कट जाएगा, सिक्स थर्टीन जा और सिक्स सेवन जा, तो डिनोमिनेटर में मेरे पास थर्टीन आएगा, चौथा ऑप्शन छिप गया, शायद वही आंसर होगा। थर्टी सिक्स इंटू सेवन करूँगा तो ये टू फिफ्टी टू आता है। This is my answer. Next question, देखो क्वेश्चन में कहता है ए अकेला एक काम को चौदह दिन में, बी अकेला उसी काम को अट्ठाईस दिन में और सी अकेला उसी काम को छप्पन दिन में कर सकता है। ठीक है, बी ने लास्ट के दो दिन काम, लास्ट के दो, जब काम कंप्लीट हुआ उसके लास्ट उससे दो दिन पहले बी ने काम करना बंद कर दिया था, और जब काम कंप्लीट हुआ उससे तीन दिन पहले ए ने काम कंप्लीट करना बंद कर काम करना बंद कर दिया था। तो हमें बताना है टोटल कितने दिन में काम कंप्लीट हुआ। सबसे पहले अगर मुझे टाइम दे रखा है तो टोटल वर्क मैं निकालता हूँ इन तीनों का एलसीएम। एलसीएम फिफ्टी सिक्स ही आ जाएगा। अगर एफिशिएंसी निकालूंगा ए की, बी की और सी की, तो ये फोर और ये मेरे पास टू और ये वाली वैल्यू मेरे पास वन आएगी। ठीक है, ए ने कितने दिन काम करा, मैं मान लेता हूँ टोटल जो मेरा काम हुआ है वो टी डेज में कंप्लीट हुआ है, ठीक है, या फिर डी डेज में कंप्लीट हुआ है। तो सी ने तो पूरा डी डेज तक काम करा, बी ने क्या करा, काम खत्म होने से दो दिन पहले काम करना बंद कर दिया था, तो इसने डी माइनस टू डेज काम करा है। और अगर ए की बात करूँ, इसने काम खत्म होने से तीन दिन पहले काम खत्म कर दिया। तो ए ने डी माइनस थ्री डेज करा, चार की एफिशिएंसी से काम, तो टोटल कितना काम करा, फोर डी माइनस ट्वेल्व। अगर मैं बी की बात करता हूँ, इसने टू डी माइनस फोर काम करा है, और सी ने एक की एफिशिएंसी से डी डेज तक काम करा है, तो इसने डी काम करा है। टोटल काम कितना करा, फिफ्टी। सोल्व कर लेंगे, ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन इसमें जोड़ूंगा सेवेंटी टू, और यहाँ पे मेरे पास सेवन डी।
Seventy two by seven, this is my answer. अगला क्वेश्चन, ये बेसिक से करा, वरना आप ऐसे भी सोच सकते थे इस सवाल को कि ए ने क्या करा, तीन दिन कम काम काम करा, ठीक है। ए को भी अगर मैं लास्ट तक काम करवाता तो हमें कितना एक्स्ट्रा काम करवाना पड़ता, ए कितना और एक्स्ट्रा काम करता, तीन दिन कम काम करा, चार तिया बारह, तो छप्पन में बारह काम और एक्स्ट्रा कर देता अगर ए आखिरी तक काम करता। ऐसे ही बी ने दो दिन कम काम करा, बी आखिरी तक काम करता तो कितना काम एक्स्ट्रा कर लेता, दो इंटू दो चार काम एक्स्ट्रा कर लेता, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे अगर ये ए बी और सी टोटल आखिरी तक काम करते तो कितना काम करते हैं, छप्पन जमा बारह जमा चार बहत्तर काम करते हैं, ठीक है। आखिरी तक काम करते तो बहत्तर काम करते, तो डी डेज तक है, डी डेज में टोटल काम करा था, आखिरी डी डेज तक काम चला है। ए बी, ए की एफिशिएंसी चार, बी की दो और सी की एक, कंबाइंड एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी सेवन। सेवन की एफिशिएंसी से बहत्तर काम करना है, कितने दिन में करेंगे, सेवेंटी टू बाई सेवन। ऐसे भी सोचा जा सकता है। चार क्वेश्चन हमारे पास टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के हैं, उसके बाद ये सेशन हमारा वाइंड अप होगा और अर्थमेटिक के सारे क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे। फिर एक सेशन के अंदर हम डीआई के क्वेश्चन अलग से डिस्कस कर लेंगे। देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, विनय और महेश हैं, ये दोनों से ये दोनों एक दूसरे से 250 मीटर की दूरी पे हैं। दोनों एक दूसरे की तरफ चलना स्टार्ट करते हैं। विनय चलता है 36 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से और जो महेश है वो चलता है 54 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। तो कितने टाइम में दोनों मिलेंगे? आप सीधा कहेंगे सर सेम एक दूसरे की तरफ चल रहे हैं तो रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगी, ऐड। 36 प्लस 54 करूंगा तो मेरे पास वैल्यू आएगी यहाँ पे 90, तो कंबाइंड स्पीड हो गई 90 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। इस स्पीड से 250 मीटर जाने में कितना टाइम लगेगा, तो 90 किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करूंगा तो आपको डायरेक्टली पता होना चाहिए 25 मीटर पर सेकंड के बराबर होता है, ठीक है। हम एक टेबल याद करते हुए चलते हैं स्टार्टिंग में ही कि मेरे पास 18 किलोमीटर पर आवर किसके बराबर होता है, 5 मीटर पर सेकंड के बराबर होता है। और ऐसे अगर मैं 36 कर दूं तो ये 10 हो जाएगा, ये 54 कर दूं तो ये 15, ये 72 कर दूं तो ये मेरे पास 20, और ये मैं अगर 90 कर दूं तो ये मेरे पास 25। ये पूरी टेबल हम सात आठ वैल्यूज़ तक, मतलब 18 के सेवन एट मल्टीपल तक याद रखते हैं, ठीक है। ये 18 के मल्टीपल में जितना किलोमीटर पर आवर होता है उसे 5 से मल्टीप्लाई करके मीटर पर सेकंड में हमें मिल जाता है, ठीक है। तो 18 किलोमीटर पर आवर में ये 90 किलोमीटर पर आवर किसके बराबर होगा, या तो मैं इसमें 90 इंटू में फाइव बाई एटीन करके निकालूंगा जो कि मुझे 25 मीटर पर सेकंड मिल जाएगा, वरना ये ओरली करना है, इसमें मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। 25 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दोनों एक दूसरे की तरफ चल रहे हैं, 250 मीटर चलना है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड क्या हो जाएगा मेरे पास, टाइम, तो 10 सेकंड में दोनों का मिलन होगा, ठीक। अगले सवाल पे चलते हैं।
देखो क्वेश्चन में क्या रखा है मेरे पास, एक ट्रेन है जिसकी लेंथ 330 मीटर है, ये बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। कितना टाइम इसे लगेगा 170 मीटर के प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने में, सॉरी 710 मीटर के प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने में। जब भी ट्रेन है, ट्रेन की खुद की लेंथ कुछ होती है और उसे अगर प्लेटफॉर्म को क्रॉस करना है, ट्रेन की खुद की लेंथ है 330, आ, प्लेटफॉर्म की लेंथ है मेरे पास 710, ठीक है। ट्रेन का ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है। अगर इसे इस प्लेटफॉर्म को क्रॉस करना है तो ये कब क्रॉस करा हुआ माना जाएगा, यहाँ से ट्रेन ने चलना स्टार्ट करा जब ये बी पॉइंट इस प्लेटफॉर्म से बाहर निकल जाएगा, बी पॉइंट यहाँ पे होगा और ए पॉइंट यहाँ पे होगा। नेट डिस्प्लेसमेंट कितनी होगी आप देखेंगे ये 330 और 710, ये होगा 1040। तो ट्रेन को 1040 मीटर क्रॉस चलना पड़ेगा इस प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने के लिए। तो जब भी प्लेटफॉर्म या ब्रिज को ट्रेन क्रॉस करती है तो ट्रेन को कितना डिस्टेंस कवर करना पड़ता है, अपनी लेंथ और उस प्लेटफॉर्म की लेंथ या फिर ब्रिज की लेंथ, इनका सम। तो ट्रेन को चलना है 1040 मीटर, कितना टाइम लगेगा इस सेकंड में बताना है। स्पीड है बहत्तर किलोमीटर पर आवर, बहत्तर किलोमीटर पर आवर अभी बताया किसके बराबर होगा, 20 मीटर पर सेकंड। तो 20 से विभाजित कर दूंगा, मेरे पास वैल्यू कितनी आ गई 50, ठीक है, 52 सेकंड इज my answer. ये फिर से जाके छुप गया अब नीचे, पता नहीं कैसे हुआ है, ठीक है। अगले आगे से मैं ध्यान रखूंगा ऐसा ना हो। अगला सवाल मेरे पास, एक बस को एक सौ बासठ किलोमीटर कवर करने हैं, स्पीड है मेरे पास 15 मीटर पर सेकंड, हमें बताना है कितना टाइम लगेगा। 15 मीटर पर सेकंड किलोमीटर पर आवर में करूंगा तो 54 kilometre per hour, 54 kilometre per hour की स्पीड से सिक्सटी, वन सिक्सटी टू किलोमीटर जाना है, कितना टाइम, 54 इंटू थ्री होता है 162, तो 3 आवर्स खत्म। अगला सवाल, देखो क्वेश्चन में क्या रखा है, मेरे पास दो ट्रेन है, एक ट्रेन की लेंथ है 450 मीटर और एक दूसरी ट्रेन है जिसकी दोनों ही ट्रेन की लेंथ 450 मीटर है, एक दूसरे की तरफ मूव कर रही हैं। इनके बीच के जो दूरी है वो दूरी हमें दे रखी है 300 मीटर। जो स्पीड है इनकी, पहली ट्रेन की स्पीड है एक सौ बासठ किलोमीटर पर आवर और दूसरी ट्रेन की स्पीड है मेरे पास 108 किलोमीटर पर आवर। हमें बताना है कितनी देर में ये एक दूसरे को क्रॉस करेंगी, ठीक है। ट्रेन एक दूसरे को तब क्रॉस करती हैं जब ये एक दूसरे की लेंथ को क्रॉस करें और साथ साथ उनके बीच की जो दूरी है उसे क्रॉस करें, ठीक है। फॉर इंस्टेंस ये वाली ट्रेन का स्टार्टिंग पॉइंट ए मान लूँ, ये बी मान लूँ, और ये वाली जो ट्रेन है इसका स्टार्टिंग पॉइंट सी और ये वाली पॉइंट एंडिंग पॉइंट डी, ठीक है। ये वाली ट्रेन इधर जाएगी, एक टाइम आएगा जब ए और सी का मिलन होगा। जैसे ही ए और सी मिली ये दोनों ट्रेन एक दूसरे को क्रॉस नहीं मानी जाएंगी। ये दोनों ट्रेन एक दूसरे को क्रॉस तब मानी जाएंगी जब ये वाली ट्रेन मेरी इधर होगी, ये ए पॉइंट होगा, ये बी पॉइंट होगा, और ये वाली ट्रेन मेरी इधर होगी, ये मेरा सी पॉइंट, डी पॉइंट होगा और ये मेरा सी पॉइंट होगा। ये इधर जाएगी और ये इधर जाएगी।
तब ये दोनों ट्रेन क्रॉस मानी जाएंगी, मतलब जब डी और बी का मिलन होगा, इसका और इस पॉइंट का मिलन होगा। तो एक इन्हें क्रॉस करने के लिए कितनी दूर दूरी तय करनी पड़ेगी, दोनों एक दूसरे की तरफ चल रही हैं तो रिलेटिव स्पीड 162 प्लस 108 करूंगा तो ये 270 किलोमीटर पर आवर आ गया, ठीक है। दूरी कितनी कवर करनी है, 450, 450, 900, 1200, 1200 मीटर जाना है। अब ये तो मीटर में है, टाइम सेकंड में बताना है, किलोमीटर पर आवर है। किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच भाग अट्ठारह करूंगा, पंद्रह इंटू पाँच पचहत्तर आएगा। पचहत्तर मीटर पर सेकंड की स्पीड से 1200 मीटर, क्या आएगी वैल्यू, तीन पूरा पूरा कट जाएगा, एकम जाएगा पचहत्तर, फिर जाएगा मेरे पास फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी जाएगा हमारा यहाँ पे सिक्स टाइम सिक्सटीन सेकेंड, फिर आंसर नीचे चप गया। एक सेकेंड, कुछ गलती कर दी क्या हमने, एट्टीन से काटूंगा फिफ्टीन, फिफ्टीन इंटू में फाइव सेवेंटी फाइव, दूरी कितनी है, दो ट्रेन, अच्छा थोड़ी सी गलती कर दी मैंने यहाँ पे, दूसरी ट्रेन की लेंथ तीन सौ थी, मुझे दिखा नहीं यहाँ पे, मैं थोड़ा आगे आ गया था। ये तीन सौ होगा तो तीन सौ, तीन सौ, छः सौ, एक हज़ार पचास, पिछहत्तर से विभाजित करूँगा तो ये मेरे पास फोर्टीन आएगा। This is my answer, ठीक है। So that's it guys, I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ आ गए होंगे। अगर आपको बेसिक से पूरी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पढ़ना है तो RBE एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में basic to high level complete batch आपको मिल जाएगा, जिसमें सारी वीडियोज रिकॉर्डेड फॉर्म में कौन कौन सी वीडियो आपके टीयर वन examination के लिए इंपॉर्टेंट है, कौन सी टीयर टू के लिए, वो सारे चीज़ें आपको दिख जाएंगी, पीडीएफ मिल जाएंगी। तो कम टाइम में आप अपनी पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की RBE एप्लीकेशन के थ्रू। डेडिकेटेड डाउट ग्रुप होंगे जिसमें आप अपने दोस्तों से कम्युनिकेट कर सकते हैं, जो लोग ज्वाइन किए हुए हैं कोर्स, जो सीरियस एस्पिरेंट्स है, जो एग्जाम की सीरियसली तैयारी कर रहे हैं, उनसे बात करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। मैं भी होता हूँ डाउट ग्रुप्स में, कभी कभी एक्टिव होता हूँ, और बाकी कोई मेजर इशू है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं डाउट ग्रुप में। बाकी सारी क्लास की पीडीएफ और जो chapter-wise पीडीएफ्स हैं ssc exams की, cgl की, जैसे दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस की टीयर वन टीयर टू की पीडीएफ, cpo की दो हज़ार अट्ठारह, उन्नीस, बीस की पीडीएफ chapter-wise, मैथ्स की वो आपको इसके साथ फ्री मिल जाएगी, इंग्लिश जी के रीजनिंग की इन सभी एग्जाम्स की chapter-wise पीडीएफ फ्री मिल जाएगी, ठीक है। और मैथ्स की बाकी एग्जाम्स हैं, इनकी भी chapter-wise पीडीएफ अवेलेबल है एप्लीकेशन पे, जो आप फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं मैथ्स कोर्स के साथ। Otherwise you can buy the subscription of one ninety nine rupees and go ahead. तो that's it, that's my time, bye bye, take care, जय हिंद।